ये बार बार किस में होते हैं? उसी सेल साइकिल में, और बार बार ये डिवाइड करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे। एक ही टहनी तो होती नहीं है, एक तो मेन होती है, साइड में बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, और ब्रांचेस कहाँ से बनेंगे? बड से बनता है। वो बड कौन बनाता है? एपिकल मेरिस्टेम का वो बचा हुआ अंश जो पीछे ही छूट गया है। जो मेरिस्टेम प्राइमरी ग्रोथ करा रहे हैं उनको हम प्राइमरी मेरिस्टेम बोलते हैं। बचपन में उनका मोटापा क्यों नहीं इंक्रीज हो जाता? That means बचपन से उनके पास ये वाला स्टेम नहीं है। वो जो क्योंकि नारियल लेके जाते हैं ना, तो आपको उसमें जो फाइबर्स दिखाई देते हैं ना, वो किसके बने हैं? They are sclerenchymatous fibres only.
Hello students, welcome back to the Raftaar series with your Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Chapter Anatomy of Flowering Plants, जो एक नया चैप्टर है और आज हम कंप्लीट करेंगे इसका lecture नंबर वन। तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों, चैप्टर का मतलब क्या है। Anatomy, what do you mean by anatomy? Anatomy का मतलब होता है बच्चों एक ऐसी साइंस है ब्रांच की, ठीक है। एनाटॉमी का मतलब क्या होता है? एनाटॉमी का मतलब है study of study of internal structure. क्या मतलब है? Study of internal structure. और इंटरनल स्ट्रक्चर बच्चों किसी भी चीज का आप देखोगे कैसे? जब उसको आप कट करोगे, चाहे ट्रांसवर्सली कट करके देखो चाहे लॉन्गिट्यूडनली कट करके देखो। जैसे फॉर एग्जाम्पल बच्चों, अच्छा सोचते हैं, है ना, अगर आप सेलेक्ट हो गए, अगर नहीं होना ही है, so you will get admission in respective medical college. तो आपको शुरू में, शुरू के ईयर में आपको डाइसेक्शन करना सिखाएंगे। किसका? ह्यूमन बॉडी का। डाइसेक्शन क्यों करते हैं? सो that आपको शरीर का जो इंटरनल स्ट्रक्चर है वो पता चल सके, और उसी इंटरनल स्ट्रक्चर के स्टडी को हम क्या बोलते हैं? एनाटॉमी। तो जब आप शरीर को डाइसेक्ट करते हो ह्यूमन बॉडी को बच्चों, तो आपको अंदर बहुत सारे सेल्स दिखते हैं। उन सेल्स की स्टडी करोगे, उन सेल्स का नाम क्या है, वो ग्रुप ऑफ सेल्स एक पर्टिकुलर Tissue बनाते होंगे। और आपको पता है बच्चों, वो Tissue आगे जाकर के कौन सी हायरार्की में इन्वॉल्व होता है? ऑर्गन्स बनाता है। So we have several organs, है ना, और हर ऑर्गन के अंदर कुछ स्पेसिफिक सेल्स हैं और उनका कुछ स्पेसिफिक फंक्शन है। Getting my point? तो हम ये सब इसलिए पढ़ते हैं कि हमें ऑर्गन के बारे में पता चल सके, हमें अंदर अपने जो Tissue है, सेल है, उनका रोल, उनका पोजीशन सब कुछ पता चल सके, और उसी को पढ़ने को हम एनाटॉमी बोलते हैं। तो सिर्फ एनिमल्स की थोड़ी एनाटॉमी पढ़नी होती है बच्चों। There are certain plants, not certain plants, हम यहाँ पर सिर्फ सर्टेन प्लांट्स का जिक्र कर रहे हैं, that is flowering plants. तो इसी तरीके से जब हम प्लांट्स को कट करके उनके अंदर की चीजें पढ़ते हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी करते हैं बच्चों, तो that is called as anatomy. और इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम सिर्फ FLOWERING PLANTS के बारे में जिक्र करेंगे। और पहले भी हमने जिक्र किया हुआ है बच्चों कि FLOWERING PLANTS वो प्लांट्स होते हैं जिसके ऊपर आपको वो खूबसूरत सी चीज दिखाई देती है, दैट इज फ्लावर। तो ऐसे प्लांट्स को FLOWERING PLANTS बोलते हैं, या तुम कह सकते हो इसमें हम सिर्फ क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे एंजियोस्पर्म्स की एनाटॉमी। और एंजियोस्पर्म्स में क्या क्या आता है बच्चों? आता है डाइकॉट और मोनोकॉट। और फायदा क्या है? चलो हमने अंदर तो पढ़ लिया कि हमारे अंदर हमें जानना है, बहुत सारी डिजीजेस क्योर करना है, तो हमें पहले पता होगा तभी हम कुछ कर पाएंगे। और मोर ओवर आप ऑर्गन्स को भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन से अलग क्यों है, कौन सी सेल्स में अलग है, फंक्शन में कैसे अलग है। सिमिलरली डाइकॉट और मोनोकॉट का जब आप इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी करोगे तो you will get to know several differences जो उनके सेल्स में, उनके रोल में, उनके फंक्शन में डिफर करता है। तो ये फायदा है एनाटॉमी पढ़ने का, है ना। तो आओ स्टार्ट करते हैं बच्चों। स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले जानेंगे कि Tissue क्या होता है। तो Tissue आप बच्चों जूलॉजी में भी पढ़ते हो, ठीक है। Tissue का मतलब क्या है? Tissue को हम कैसे डिफाइन करते हैं? It is a group of cell, cell का झुंड है, और ये ऐसे सेल का झुंड है जिनका फंक्शन भी कॉमन है और ओरिजिन भी कॉमन है। So group of cell having, having common function, common function and common origin, common origin, common origin. जैसे बच्चों नर्वस Tissue है, तो आपको पता है नर्वस Tissue में क्या बना होगा, किसका बना होगा? बहुत सारे नर्व सेल्स का बना होगा, इजंट it? आप जूलॉजी में पढ़ चुके हो इसलिए मैं उसका एग्जाम्पल ले रही हूँ। प्लांट्स में भी आप देख लोगे कौन से Tissue होते हैं और किस सेल्स के बने होते हैं। तो वो किसके बने होंगे बच्चों? नर्वस Tissue बहुत सारे नर्व सेल्स के बने होंगे। तो उन सारों के सारों का नर्व सेल का ओरिजिन क्या है? कॉमन होगा, और उनका फंक्शन भी कॉमन होता है, दैट इज नर्व इंपल्स को कंडक्ट करना, ब्रेन के सिग्नल को रिस्पॉन्ड करना, इन्वायरमेंट का जो रिफ्लेक्स एक्शन वगैरह आप सारा कुछ पढ़ते हो, ठीक है। वो तो एनिमल्स की बात हो गई। तो यहाँ पर हम बात करेंगे प्लांट्स में कि ग्रुप ऑफ सेल जिनका कॉमन फंक्शन और कॉमन ओरिजिन होता है, हम उसको क्या बोलते हैं बच्चों? Tissue. और अगर हम प्लांट्स की बात करें तो हमें पढ़ने हैं two types of tissue. Plant में जो दो Tissue प्रेजेंट होते हैं, कौन-कौन से होते हैं बच्चों? दो Tissue के बारे में आपने पढ़ना है, एक है Meristematic Tissue और एक है Permanent Tissue. तो लिखते हैं बच्चों, सबसे पहले हेडिंग दे रहे हैं यहाँ पर Meristematic Tissue की, the very first tissue which we are writing, the meristematic tissue. और दूसरा क्या होता है? Permanent Tissue. कौन सा बच्चों? Permanent tissue.
चलो आओ देखते हैं इनके बीच में डिफरेंसेस क्या हैं। सबसे पहले बात तो मतलब समझेंगे। Meristematic Tissue में एक वर्ड आ रहा है मेरिस्टेम। क्या वर्ड आ रहा है? मेरिस्टेम। वैसे मेरिस्टेम एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है डिवीजन, ठीक है। इसको एक ग्रीक वर्ड से डिराइव किया गया है। तो मेरिस्टेम का मतलब हमने प्लांट वाले ग्रोथ वाले चैप्टर में पढ़ा था बच्चों। मेरिस्टेम का मतलब होता है एक्टिवली, क्या मतलब होता है? एक्टिवली डिवाइडिंग सेल्स। मतलब ये बार बार किस में होते हैं? उसी सेल साइकिल में, और बार बार ये डिवाइड करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे। जब उनको स्पेसिफिक होना है तब देखेंगे, नहीं तो ऑलमोस्ट ये क्या का, क्या करते हैं बच्चों, इनका डिवीजन में बहुत मन लगा रहता है तो ये डिवाइड करते रहते हैं, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर मैं आपसे बात करूं, एक सेल का एग्जाम्पल लेते हैं। ये देखो, ये एक सेल है, ये क्या करेगा? डिवीजन में जाएगा। तो डिवीजन में जाने के बाद क्या बना लेगा? दो सेल। अब ये दो सेल फिर से क्या करते हैं बच्चों? डिवाइड, फिर से दो सेल बना लेंगे। अब ये जो दो सेल बने फिर से डिवाइड कर लेंगे। तो बार बार ये डिवीजन में ही रहते हैं। तो यार डिवीजन के लिए तुम्हें एनर्जी भी चाहिए, है ना। एनर्जी तो चाहिए ही चाहिए। हमने पढ़ा हुआ है कि सेल को जब डिवाइड करना होता है तो वो अपने आप को प्रिपेयर करता है। जैसे बच्चों अगर आपको एनर्जी चाहिए पढ़ने के लिए तो आपको खाना भी बहुत चाहिए, तो आप खाना दिन भर खाते रहोगे, खाते रहोगे, आप खाना को स्टोर करके नहीं रखोगे, है ना। सिमिलरली क्योंकि ये बार बार डिवाइड करते रहते हैं, इनको एनर्जी बहुत ज्यादा चाहिए, तो इनके पास स्टोर्ड फूड कुछ नहीं मिलेगा, इनके पास स्टोर्ड फूड कुछ नहीं मिलेगा। तो stored food, stored food absent और यू कैन से निग्लेजिबल, ठीक है। अब हम देखो एक ही बेसिस ले रहे हैं, क्या बेसिस ले रहे हैं कि Meristematic Tissue वो ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, उन सेल से बना हुआ है जो बार बार डिवाइड कर रहा है। क्योंकि बार बार डिवाइड कर रहा है इसलिए इसके पास स्टोर्ड फूड नहीं है। क्योंकि ये न्यूली फॉर्म्ड है, न्यूली फॉर्म्ड है ना, तो अभी तो थिकनिंग वगैरह कुछ हुई नहीं है सेल वॉल की, और जब थिकनिंग नहीं हुई है दैट मीन्स इसका जो सेल वॉल का नेचर है वो कैसा है? प्राइमरी है। और प्राइमरी कैसे वॉल होते हैं बच्चों? They are thin walled. कैसे होते हैं? थिन वॉल्ड, ठीक है। यहां पर बार बार डिवाइड करते जा रहे हैं, क्या करते जा रहे हैं? बार बार डिवाइड करते जा रहे हैं। तो यहां पर बहुत ज्यादा क्या हो जाते हैं? कॉम्पैक्टली अरेंज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? कॉम्पैक्टली अरेंज हो जाते हैं। तो इंटरसेलुलर स्पेस क्या होती है? इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट होती है, क्योंकि डिवाइड करते जाएंगे झुंड बनता चला जाएगा और कॉम्पैक्टली अरेंज होते चले जाएंगे। और क्या होते हैं बच्चों?
देखो ये कैसे हैं, बस बन रहे हैं, बस डिवाइड कर रहे हैं, ये डिफ्रेंशिएट नहीं हो रहे स्पेसिफिक फंक्शन के लिए। दैट मीन्स ये मैच्योर नहीं हो रहे, ये सिर्फ और सिर्फ अपने मेरिस्टेमेटिक फेज में है। और अगर सिर्फ और सिर्फ मेरिस्टेमेटिक फेज में है तो ये कैसे सेल्स हैं? दे आर इमेच्योर सेल्स, जिनका काम अभी सिर्फ डिवीजन करना है, कोई फंक्शन परफॉर्म करना नहीं है। क्योंकि ये नए सेल्स हैं, ताजे ताजे बने हैं ना, ताजे ताजे बने तो वेस्ट कैसे आ जाएगा? अब कोई नया नया घर है, ठीक है, तो उसमें पहले से वेस्ट थोड़ी है, वो तो आपको पूरा का पूरा फर्निश्ड मिला है क्योंकि अभी अभी नया बना है। लेकिन जब आप उसमें रहने लगते हैं तो धीरे धीरे कचरा डेवलप होते रहता है, डस्टबिन बना लेते हैं, डस्टबिन को भरते रहते हैं, है ना। सिमिलरली बच्चों यहाँ पर क्योंकि नए सेल्स बने हैं, अभी कोई वेस्ट डेवलप नहीं हुआ है, और जैसे बन रहे हैं फिर से डिवाइड कर रहे हैं, फिर से कोई वेस्ट नहीं हो रहा। वेस्ट नहीं है तो हमारे सेल का डस्टबिन क्या होता है? हम कहाँ पे वेस्ट और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को स्टोर करते हैं? वैक्यूल्स में। क्योंकि यहाँ पर वेस्ट ही नहीं है तो वैक्यूल्स की जरूरत पड़ेगी यार, सोचो नहीं, है ना। तो व्हाट वी गोना राइट, यहाँ पर हम लिख सकते हैं वैक्यूल्स या तो होंगे नहीं बच्चों, या तो तुम कह सकते हो निग्लेजिबल होंगे, निग्लेजिबल कह सकते हो, या तुम कहोगे अगर है भी तो इनकी साइज बहुत छोटी है, क्योंकि बड़े होने की जरूरत ही नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? बिकॉज वेस्ट नहीं है। तो ये हमने पढ़ा है Meristematic Tissue के बारे में। और बच्चों पीजीआर वाले चैप्टर में मैंने आपको पूरा का पूरा मेरिस्टेमेटिक फेज पढ़ाया हुआ है। उस मेरिस्टेमेटिक फेज में आपको बताया हुआ है क्योंकि ये सेल्स बार बार ही एक्टिवली डिवाइड करते चले जाते हैं तो इनका जो न्यूक्लियस होता है वो बहुत प्रोमिनेंट होता है। डिवीजन का मतलब क्या है? बार बार कैरियोकाइनेसिस करें और बार बार साइटोकाइनेसिस। क्योंकि बार बार कैरियोकाइनेसिस कर रहे हैं तो nucleus is very very prominent, क्योंकि अभी अभी वो बन करके आई है तो सेल में प्रॉपरली दिखाई दे रही है। And as well as cytokinesis भी की होगी तो साइटोप्लाज्म का कंटेंट बहुत क्या होता है? डेंस। तो हम इसको लिखते हैं डेंस साइटोप्लाज्म। ये वाला पॉइंट मैंने पिछले पॉइंट से चैप्टर से ऐड किया है। अब यार ये पूरा का पूरा Meristematic Tissue तो पढ़ लिया, अब हम बात करते हैं व्हाट इज permanent tissue, इसमें किस तरीके के सेल हैं। अब परमानेंट से आपको समझ में तो आ ही रहा होगा बच्चों परमानेंट का मतलब क्या है। तो परमानेंट का मतलब है कि यहाँ पर सेल, यहाँ पर सेल फिर से डिवाइड नहीं करता है, they do not divide further. ऐसा क्यों? अब सुनो, फिर से रिकॉल करते हैं बेसिक वाला चैप्टर जो हमारा सेल साइकिल था। इस सेल साइकिल में हमने बहुत सारे फेजेस पढ़े, जी नॉट, फिर क्या था, सॉरी जी नॉट यहाँ नहीं आता, एक सेकेंड बच्चों, जी वन, एस, जी टू और एम। तभी बोला था ना ये चैप्टर सिर्फ वहां नहीं हर जगह काम आ रहा है। देखो हर जगह हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं यार, ठीक है, इवन ज़ूलॉजी में भी आप इसका इस्तेमाल पढ़ोगे बच्चों, बहुत बेसिक चीज़ है। अब होता क्या है, हम कहते हैं एक सेल डिवाइड करेगा, ठीक है, एक सेल को हमने भेज दिया सेल साइकिल में, तो वो डिवाइड करके इंटरफेज एम फेज में गया, डिवाइड करके बाहर आ गया। क्योंकि अगर ये मेरिस्टेमेटिक सेल है तो ये फिर से डिवीजन में जाएगा, गया डिवीजन में, जीवन में गया, बट इसको लग रहा है यार इसने बहुत डिवाइड कर लिया, अब इसका मन भर गया, अब इसको लग रहा है यार डिवीजन तो कर रहे हैं सिर्फ, कोई काम तो कर नहीं रहे, और कोई काम करेंगे नहीं तो पूछेगा कौन, है ना, इसने ऐसा सोचा बच्चों। तो ये क्या करता है, ये जीवन में जाने के बाद बच्चों, जीवन में जाने के बाद ये सेल जीवन से भाग आता है, ये जीवन एग्जिट करके कहाँ चला जाता है, जी नॉट में। और जब ये जीवन एग्जिट करके जी नॉट में जाता है, इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, पिछले lecture में पढ़ा हुआ है, पिछले चैप्टर में, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डिफरेंशिएशन। तो सेल जब डिफरेंशिएट कर रहा है, जब सेल डिफरेंशिएट कर रहा है तो वो अपने आप को क्या बना ले रहा है, परमानेंट। किस चीज में परमानेंट बना रहा है, permanent with respect to size and with respect to function. तो ऐसे सेल जो जी नॉट में बैठे हुए हैं, ऐसे ग्रुप ऑफ सेल जो जी नॉट में बैठे हुए हैं बच्चों, वही तुम्हारे Permanent Tissue बनाते हैं। जैसे nerve cells, they are present in G naught, they are present in G naught, तो आपको पता है वो कैसे टिश्यूज हैं, they are permanent tissue, they are not dividing, they are not dividing, but वो अपना काम कर रहे हैं, अपना स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां से हमने समझा कि वो सेल्स जो जी वन एग्जिट करके जी नॉट में चले जाते हैं, डिफरेंशिएट कर जाते हैं एक स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए, ऐसे group of cell permanent tissue बनाते हैं, ठीक है। ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स क्या बनाते हैं, Permanent Tissue बनाते हैं। अब सुनना है ध्यान से, तो अगर ये सेल्स डिवाइड नहीं करेंगे तो हमने क्या बोला, ये क्या करेंगे बच्चों, थोड़ा सा सुंदर सा कलर लेते हैं, हाँ ठीक है। ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स अगर डिवाइड नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, they will undergo, they will undergo differentiation, they will undergo differentiation. और इसके पिछले lecture में मैंने आपको बताया था बच्चों, डिफरेंशिएशन दो तरीके की होती है, स्ट्रक्चर में भी स्ट्रक्चरल हो सकता है और फिजियोलॉजिकल, दोनों तरीके की डिफरेंशिएशन चलती है। स्ट्रक्चर मतलब अपना स्ट्रक्चर भी चेंज करके ये स्पेशलाइज हो जाते हैं और अपना फंक्शन भी स्पेशलाइज कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल नर्व सेल, उसका स्ट्रक्चर भी फिक्स्ड है, परमानेंट है, और उसका फंक्शन भी फिक्स्ड है, that is why they differentiated cell. अगर मैं प्लांट की बात करूं, मीजोफिल सेल, सेल ले लो, मीजोफिल सेल वो सेल है जिसका स्ट्रक्चर, शेप सब कुछ फिक्स्ड है और उसका काम भी फिक्स्ड है, फोटोसिंथेसिस कराना।
तो that is a permanent tissue, ठीक है। यस, तो डिफ्रेंशिएट कर जाते हैं। और डिफ्रेंशिएट क्यों करते हैं? To perform, to perform specific, to perform specific function. तो यहाँ पर हमने अभी तक समझ लिया बच्चों Permanent Tissue क्या होते हैं। अब, अब, अब ध्यान से सुनना, अब इन्हीं पॉइंट्स को लेकर के हम कंपेयर करते हैं। चलो, हमने वहां पर लिखा कि स्टोर्ड फूड नहीं है क्योंकि ये ताजे ताजे सेल बने, बार बार डिवाइड कर रहे हैं, बट ये तो बार बार डिवाइड कर ही नहीं रहे ना, ये तो एक फिक्स स्टेज में चले गए हैं जी नॉट में, जहां पर ये डिवीजन नहीं कर रहे हैं, तो इनको इतनी एनर्जी नहीं चाहिए डिवीजन के लिए। तो ये अपना जो खाना है थोड़ा बहुत तो इस्तेमाल कर रहे हैं, अपना जो काम करना है, बट काफी सारे खाने को स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर स्टोर्ड फूड मिलेगा, यहाँ पर स्टोर्ड फूड भी प्रेजेंट। उसके बाद यहाँ पर, यहाँ पर आपको थिन वॉल भी मिल सकता है। जैसे अगर आपको नाइन्थ क्लास में पढ़ा हुआ है बच्चों, Permanent Tissue में Parenchyma, Collenchyma, Sclerenchyma आता है, जाइलम और फ्लोएम आते हैं। अगर मैं Collenchyma की बात करूं तो उनका सेल वॉल थिक होता है, same goes with sclerenchyma, but parenchyma thin walled होते हैं। तो यहाँ पर थिन वॉल वाली कैटेगरी भी आ सकती है और थिक वॉल वाली कैटेगरी भी आ सकती है। तुम सोच रहे होगे कि मैम फिर डिफरेंस क्या हुआ, ये यहाँ पर थिन वॉल क्यों है Parenchyma, इसका भी रीजन है, पढ़ेंगे हम, ठीक है। इसके बाद हमने किस में कंपैरिजन की थी, इनके पास इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होते हैं। फिर से यहाँ पर वही होगा, अगर मैं Parenchyma लेकर के चलूं तो वहां पर इंटरसेलुलर स्पेसेस प्रेजेंट भी हो सकते हैं और एब्सेंट भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर दोनों चीज आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इमेच्योर लिखा हुआ है, बट ये डिफरेंशिएशन का रिजल्ट है, डिफरेंशिएशन हो गई मतलब मैच्योरेशन हो गई, तो ये सारे के सारे सेल जो Permanent Tissue का हिस्सा है बच्चों वो मैच्योर भी हैं। और हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कि हमें वैक्यूल्स नहीं चाहिए क्योंकि तो बार बार डिवाइड कर जा रहे हैं, नए नए बन रहे हैं, बट ये तो बने हुए हैं ना, कितने पुराने हैं, तो वेस्ट भी बनाते होंगे। तो यहाँ पर बच्चों वैक्यूल्स का जो साइज है, साइज है वो भी बड़ा होगा मतलब, और इसका नंबर भी ज्यादा होगा, ठीक है, नंबर भी ज्यादा होगा। So we have covered the two type of tissue which is there in the plant, that is meristematic tissue and the permanent tissue. अब हम पढ़ेंगे बच्चों टाइप्स, दोनों के टाइप्स पढ़ेंगे। पहले हम स्टार्ट करते हैं Meristematic Tissue के टाइप। किसके टाइप? Meristematic Tissue के। आओ, Meristematic Tissue ना दो तरीके से डिवाइड कर रखा है, टाइप्स बता रखा है एनसीईआरटी में। तो सबसे पहला हम लेते हैं डिवीजन, किस बेसिस पर लेंगे? ऑन द बेसिस ऑफ, पहला है this is on the basis of, on the basis of you can say position और लोकेशन, लोकेशन ऑफ मेरिस्टेम, ये भी मैंने आपको प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में पढ़ाया हुआ है बच्चों, क्योंकि जहाँ पर ग्रोथ की बात आएगी वहाँ पर डिवीजन की बात आएगी, है ना, ग्रोथ डिवीजन की बात आएगी। और हमें पता है प्लांट में जो डिवीजन की एबिलिटी रखता है, जो डिवाइड करवाता है, वो मेरिस्टेम्स है। क्योंकि हमने पिछला चैप्टर प्लांट ग्रोथ पढ़ा था तो वो इस टॉपिक से लिंक्ड था, तो हमने पढ़ा हुआ है। चलो दोबारा से हल्का सा पढ़ते हैं, ठीक है। सो आपको नाम से पता चल रहा है कि यहाँ पर हम किस बेसिस पे डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं कि मेरिस्टेम्स प्रेजेंट कहाँ पर होते हैं, क्योंकि मैंने आपको बता रखा है बच्चों मेरिस्टेम्स की पोजीशन फिक्स्ड होती है, इसीलिए प्लांट ग्रोथ भी फिक्स्ड होता है, लोकलाइज्ड होता है, ठीक है, because it occurs at specific location. आओ चलो देखते हैं कौन कौन से हैं। एक होता है एपिकल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम। दूसरा कौन सा है? Intercalary meristem, intercalary meristem. और तीसरा है बच्चों लेटरल मेरिस्टेम। क्या है? Lateral meristem. अब मैं आपको यहाँ पर तो हम लिखेंगे ना समझने के लिए, वैसे आप यहीं पे भी ड्रॉ कर सकते हो, नो इशू, ठीक है, नो इशू। तो मैं यहाँ पर लिखती हूँ एपिकल मेरिस्टेम, यहाँ पर बीच में हम क्या लिख रहे हैं, इंटरकैलरी, और एक हम बना रहे हैं लेटरल मेरिस्टेम। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। एपिकल का मतलब क्या होता है बच्चों? एपिकल का मतलब क्या होता है? एपिकल का मतलब होता है the one which is present at apex. That means ये मेरिस्टेम कहाँ पर मिलता है? एपेक्स। एपेक्स नहीं समझ में आता तो टिप पर याद रख सकते हो, जैसे, जैसे ठीक है। अब एपेक्स में भी दो आ गया, एक शूट टिप पे मिल सकता है और एक कहाँ पर मिल सकता है? रूट टिप पे मिल सकता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बनाते हैं शूट, ये है हमारा शूट, ठीक है, और ये है हमारा रूट। थोड़ा फनी हो गया, एक सेकेंड, यस, मान लो ये सारा क्या है, ये सारा का सारा रूट है, ठीक है। क्या है बच्चों? रूट है। तो हमें पता है अगर ये शूट है, if this is a shoot, तो शूट का एपेक्स क्या है? शूट का एपेक्स ये है, और इसी शूट एपेक्स पे आपको क्या मिलेगा? इसी शूट एपेक्स पे आपको मिलेगा मेरिस्टेम। ये क्या है सारा का सारा हिस्सा? This is meristem. जो मेरिस्टेम शूट टिप पे प्रेजेंट हो, ऐसे मेरिस्टेम को हम क्या बोलते हैं? शूट एपिकल मेरिस्टेम। ठीक है, प्रेजेंट एट, डिफाइन भी कर देते हैं बच्चों, प्रेजेंट एट शूट टिप। ठीक है, ये मेरिस्टेम, ये क्या है हमारा? रूट है। ये रूट के टिप पे भी हो सकते हैं। रूट का टिप क्या हो गया? ये, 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 ये। ठीक है, तो हम इसको क्या डिफाइन करेंगे? रूट एपिकल मेरिस्टेम। और अगर आपसे पूछ लिया गया तो आप लिख सकते हो meristem, meristem present at root tip. वो मेरिस्टेम जो रूट टिप के एपेक्स पे मिले, रूट के टिप पर मिले, उसको हम रूट एपिकल मेरिस्टेम बोलते हैं। अब इनका काम क्या है? मेरिस्टेम है तो लेंथ इंक्रीज करेंगे। ये वाली किसकी लेंथ इंक्रीज करेंगे? रूट की लेंथ को बढ़ाएंगे। ठीक है, पहले रूट की लेंथ इतनी थी, अब बढ़ करके इतनी इतनी हो जाएगी, तो ये क्या कर रहे हैं? लेंथ बढ़ा रहे हैं। इनका क्या का क्या होगा? इनका काम होगा, इनका काम क्या होगा बच्चों? इसकी हाइट बढ़ाना। पहले हाइट ये थी, है ना, अब ये काम करेगा, ये इसकी हाइट सपोज करो इतनी बढ़ा देगा। ठीक है, सपोज करो इतनी बढ़ा देगा, इतनी हाइट तुम्हें एक्स्ट्रा मिल गई। That means इससे आपको क्या समझ में आ रहा है? जो मेरिस्टेम्स एपेक्स पे प्रेजेंट होते हैं उनको एपिकल बोलते हैं। इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है अगर हाइट इतनी है तो ये उसकी हाइट को बढ़ा करके इतनी कर देगा, तो ये लेंथ बढ़ा रहे हैं। तो सबसे पहला पॉइंट हम लिखेंगे apical meristem they increases, they increases length. किसकी लेंथ बढ़ा रहे हैं? रूट की बढ़ा सकते हैं एज वेल एज शूट की लेंथ बढ़ाते हैं। जब प्लांट में ग्रोथ लेंथ के फॉर्म में हो, ऐसी ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसी ग्रोथ को हम क्या बोलते हैं? प्राइमरी ग्रोथ। क्या बोलते हैं? प्राइमरी ग्रोथ। मैं लिख रही हूं, प्राइमरी ग्रोथ तब होती है जब प्लांट की लेंथ इंक्रीज होती है। क्या इंक्रीज होती है? प्लांट की लेंथ इंक्रीज होती है। अगर एपिकल मेरिस्टेम को, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं, अगर एपिकल मेरिस्टेम को लेंथ बढ़ानी है तो यार मान लो मुझे इस पेन की हाइट बढ़ानी है, ठीक है, तो ये तो भैया नॉन लिविंग है तो ऑब्वियसली इसके पास ऐसा कोई मेरिस्टेम नहीं है, बट मुझे चाहिए थोड़ी सी और लंबी हो, तो मैं एक और चीज़ इसके ऊपर यहाँ पर ऐड कर दूंगी। क्या कर दूंगी? ऐड कर दूंगी, फिर टेप लगा दूंगी। उसकी लेंथ पहले इतनी थी, अब इतनी हो जाएगी, है ना। प्लांट्स के पास तो ऐसे सेल्स हैं जो नेचुरली ऐड कर रहे हैं, है ना, डिवाइड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं। तो प्राइमरी लेंथ बढ़ाने का काम किसका है?
एपिकल मेरिस्टेम का है। किसका है बच्चों? एपिकल मेरिस्टेम का है। अब देखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज एनसीईआरटी में लिखी हुई है कि जब ये ग्रोथ करते हैं, लिखना while increasing, while increasing the length of meristem, while increasing the length of meristem, some apical buds, sorry, some apical meristems, some apical meristems are left behind. इसका क्या मतलब है बच्चों? ये एनसीईआरटी की लाइन है जिससे बहुत क्वेश्चन आता है। इसका क्या मतलब है सुनना आप, एक सेकेंड, यहाँ पर डायग्राम है ना, अब ये देखो हुआ क्या, हम कह रहे हैं कि जस्ट अ सेकेंड, हुआ क्या है, हम कह रहे हैं पहले शूट की हाइट सिर्फ इतनी है और यहीं पर क्या मौजूद था, यहीं पर हमारा मौजूद था एपिकल मेरिस्टेम। कैसा apical meristem? Shoot apical meristem. Shoot apical meristem इसकी हाइट बढ़ाएगा। अब ओवरऑल इस शूट की जो हाइट होगी, जो लेंथ होगी, वो इतनी बड़ी हो गई है। तो ऑब्वियसली अब अगर हाइट बड़ी हो गई तो इस स्टेम का टिप क्या हो गया, टिप तो ये हो गया है ना। दैट मीन्स सारा का सारा मेरिस्टेम्स अब यहां पर आ गया। अब ये तुम्हारा क्या बन गया, शूट एपिकल मेरिस्टेम। जब ऐसा होता है तो कुछ मेरिस्टेम्स पीछे ही छूट जाते हैं, सारे के सारे ऊपर नहीं जाते, कुछ ना कुछ पोर्शन मेरिस्टेम का, शूट मेरिस्टेम का, वो नीचे ही छूट जाता है और जो लेफ्ट बिहाइंड पोर्शन होता है वही फिर आगे जाके क्या बनाते हैं, ठीक है। ये जो नीचे छूट गए हैं बच्चों साइड में, ये जो नीचे छूट गए हैं साइड में, ये सारे के सारे मेरिस्टेम्स हैं, यही आगे जा करके बनाते हैं एक्सिलरी बड। क्या बनाते हैं बच्चों? एक्सिलरी बड। एक्सिल क्यों बोल रहे हैं? पहली बात तो इस एक्सिलरी बड को हम और क्या बोलते हैं, लेटरल बड, ठीक है, साइड में बन रहा है ना, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है कि एक्सिलरी बड किससे बनता है? एक्सिलरी बड बनता है formed from, formed from left behind portion, formed from left behind portion of shoot, shoot apical meristem. Direct question आता है बच्चों, याद रखना, ठीक है, लेफ्ट, ठीक है। अब ये एक्सिलरी बड क्या करेगा बच्चों? ये एक्सिलरी बड चाहे तो यहां से नई ब्रांच बना सकता है, नई ब्रांच। तो आपको पता है एक ही टहनी तो होती नहीं है, एक तो मेन होती है, साइड में बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं, और ब्रांचेस कहाँ से बनेंगे? बड से बनता है। वो बड कौन बनाता है? एपिकल मेरिस्टेम का वो बचा हुआ अंश जो पीछे ही छूट गया है। फिर ये आगे बढ़ेगा, फिर यहाँ कोई ना कोई छूट जाएगा, फिर यहाँ से ब्रांचेस निकल सक निकल सकती है, ठीक है। तो ये हमारी एनसीईआरटी की लाइन है।
ये हमारी एनसीईआरटी की लाइन है। अच्छा, एक और चीज ये भी आपको याद रखना है कि जो मेरिस्टेम प्राइमरी ग्रोथ करा रहे हैं उनको हम प्राइमरी मेरिस्टेम बोलते हैं। अभी आप पढ़ोगे कि प्राइमरी और सेकेंडरी मेरिस्टेम हम ओरिजिन के बेसिस पे डिफाइन करते हैं, हम ओरिजिन के बेसिस पे डिफाइन करते हैं। ध्यान से सुनते जाना तभी समझ में आएगा, ठीक है। जैसे एक प्लांट है, एक बच्चा है, प्लांट का बच्चा है छोटा सा, ठीक है, प्यारा सा क्यूट सा छोटा सा बच्चा है। अब आम का पेड़ शुरू में तो इतना मोटा हुआ नहीं है बच्चों, शुरू में तो उसने सिर्फ अपनी लेंथ को इंक्रीज किया है ना, मोटापे को तो इंक्रीज किया नहीं। अगर वो लेंथ को इंक्रीज कर रहा है, और हमने अभी देख लिया कि लेंथ को इंक्रीज कौन करता है, ये वाले मेरिस्टेम्स, दैट मीन्स ये बचपन से होंगे ना, बाद में तो आए नहीं है, ये बचपन से प्रेजेंट है, तभी तो उसका लेंथ बढ़ा पा रहे हैं, तभी तो उसकी प्राइमरी ग्रोथ करा पा रहे हैं। तो ऐसे मेरिस्टेम को जो बचपन से प्रेजेंट हो करके प्राइमरी ग्रोथ में इन्वॉल्व होते हैं उसको हम प्राइमरी मेरिस्टेम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राइमरी मेरिस्टेम, ठीक है, ओके। नेक्स्ट हम चलते हैं intercalary meristem. What is intercalary meristem? देखो, इंटर में, इंटर का मतलब क्या होता है? इंटर का मतलब होता है बिटवीन। तो मैं एनसीईआरटी की लाइन लिखती हूं यहां पर, इंटर का मतलब क्या होता है? बिटवीन, ठीक है। क्यों बोला गया इसको बिटवीन, अब सुनना। ये मान लो घास है, क्या है? घास है। तो हमें पता है बच्चों घास ऐसे ग्रो करती है, मैंने घास बना दी। अब आप घास में भी आपने देखा होगा पत्तियां आती हैं, पत्तियां जो लीव्स है, नई चीज हमेशा कहाँ से बनेगी? मेरिस्टेम वाले पोर्शन से बनेगी। कहाँ से बनेगी? मेरिस्टेम वाले पोर्शन से बनेगी। अब ध्यान से सुनना, ये क्या बना रही हूं मैं? अब घास है, प्लांट है, तो प्लांट के पास तो स्टेम होगा, उस स्टेम पर, उस स्टेम पर नोड भी होगा, क्योंकि आपको पता है स्टेम का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, जब आप मॉर्फोलॉजी पढ़ोगे तो वहां पे भी पढ़ लोगे, स्टेम का कैरेक्टरिस्टिक होता है presence of node and internode. अब ध्यान से सुनना, ठीक है, दिस इज व्हाट नोड, ये भी क्या है? नोड है, ये भी क्या है? नोड है, ठीक है। Node they are rich in meristem, इसीलिए कभी भी आप अपने आंगन में जाओ, ठीक है, गार्डन में जाओ, अगर आप पौधे देखते हो ना, तो उस पौधों में जो लीव्स है या नया ब्रांच है वो हमेशा नोड से निकलता हुआ दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि नोड के पास क्या है बच्चों? मेरिस्टेम है। नोड के पास क्या है? मेरिस्टेम। मेरिस्टेम ही वही चीज, वो चीज है जो कुछ नया बना सकती है। And this is the reason कि तुम्हें नोड पर ही पत्तियां आते दिखाई देती हैं, ठीक है, क्या आते दिखाई देती है? पत्तियां।
और नोड से ही तुम्हें नीचे की तरफ क्या दिखाई देगा? रूट। क्या दिखाई देगा? रूट। अब ध्यान से सुनना, ये क्या है? लीव्स आ गया, ठीक है, और ये क्या है? रूट आ गया। कोई बात नहीं, हम तो यहाँ पर इंटरकैलरी मेरिस्टेम समझा रही है, हमने घास बना लिया। तो हमने नोटिस किया कि नोड कि नोड के पास क्या है? मेरिस्टेम। अब ये वा-, बीच वाले हिस्से क्या हैं? ये जो बीच का हिस्सा बनाया है मैंने, ये वाला, ये क्या है बच्चों? ये है हमारा, जैसा सेकंड, ये है हमारा मैच्योर Tissue, ये है हमारा मैच्योर Tissue. और क्या बोल सकते हो तुम इसको? Permanent tissue. क्या बोल सकते हो? Permanent tissue. इंटरकैलरी मेरिस्टेम यहां पर हमने दिखाया ना, ये देखो, ये नोड के पास क्या है? Intercalary meristem. अब तुम सोच रहे होगे कि इस मेरिस्टेम को इंटरकैलरी क्यों बोल रहे हैं। अब ध्यान से सुनना, इस मेरिस्टेम को जो नोड के पास है इसको इंटरकैलरी इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो दो मैच्योर Tissue के बीच में है। ये है ना नोड, इसी नोड के पास क्या है? मेरिस्टेम। कैसा मेरिस्टेम? जो दो मैच्योर Tissue के बीच में फंसा हुआ है। क्योंकि ये मेरिस्टेम दो मैच्योर Tissue, ये सारे क्या हैं? मैच्योर Tissue, इंटरनोड है ना, ये सारे क्या हैं? Internode, that means mature tissue. क्योंकि ये मेरिस्टेम दो इंटरनोड के बीच में, या कह सकते हो दो मैच्योर Tissue के बीच में, या दो Permanent Tissue के बीच में फंसा हुआ है, इसीलिए इस मेरिस्टेम को इंटरकैलरी मेरिस्टेम बोलते हैं। और सेम एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि घास में, घास में इंटरकैलरी मेरिस्टेम होता है, तभी तो जब बकरी वगैरह उसको चरती हैं, गाय, तो आपने देखा होगा ग्रास रीजनरेट कर जाती है। क्यों रीजनरेट कर जाती है? क्योंकि उसके पास वो एबिलिटी है। क्यों? क्योंकि उसके पास वो मेरिस्टेम है। ठीक है, तो मेरिस्टेम, ये वाला मेरिस्टेम भी क्या करेगा? ये लेंथ इंक्रीज कराएगा। अब हमें पता है क्योंकि ग्रासेस ऐसे ग्रो करते हैं तो इनका लेंथ ऐसे इंक्रीज होगा, अगर वुडी में है तो इनकी लेंथ ऐसे इंक्रीज करेगा। ठीक है, मोटे मोटे वाले पेड़ है तो लेंथ ऐसे इंक्रीज करेगा, इंटरकैलरी, और जब ग्रासेस में है तो लेंथ ऐसे इंक्रीज करेगा। मतलब कहने का क्या है कि ये लेंथ को ही बढ़ा रहा है। तो हम इस पॉइंट को लिखेंगे बच्चों कि intercalary it is present, it is present between two mature tissue. अगर मैं एनसीईआरटी की भाषा में लिखूं तो लिखा हुआ है, एक सेकेंड, मैच्योर Tissue या Permanent Tissue बोल सकते हो, और हमने यहाँ पर किसका एग्जाम्पल लिया है? इंटरनोड को एग्जाम्पल लिया हुआ है कि मेरिस्टेम दो इंटरनोड के बीच में है, वो इंटरकैलरी है। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है that is intercalated between two mature tissue, between two mature tissue. इनका भी काम क्या है? इनका भी काम है लेंथ को इंक्रीज करना। It increases length, therefore perform which type of growth? Therefore perform primary growth. That means ये भी कैसे मेरिस्टेम है बच्चों? प्राइमरी मेरिस्टेम, क्योंकि बचपन से हैं तभी तो ये ग्रोथ करा पा रहे हैं। ठीक है, ये भी पढ़ लिया हमने। अब एक है लेटरल मेरिस्टेम। ठीक है, क्या कौन सी मेरिस्टेम? Lateral meristem. लेटरल का मतलब क्या होता है? साइड। ठीक है, साइडवेज। ठीक है, ये सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम होते हैं। ड्रॉ कर सकते हैं हम सिलेंडर। ठीक है, ये इस तरीके के मेरिस्टेम होते हैं बच्चों। मान लो ये तुम्हारा क्या है, ये स्टेम का पार्ट है, स्टेम ऐसी है, ये इसके साइड में ही तुम्हें साइड में साइडवेज, ये देखो, ये इस तरीके से मौजूद होते हैं। इस सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम को हम लेटरल मेरिस्टेम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम को लेटरल मेरिस्टेम बोलते हैं, क्योंकि ये साइड में दिखाई दे रहे हैं ना, साइड में प्रेजेंट है इसलिए। अच्छा, एक और चीज, ये साइड में प्रेजेंट है तो साइड में इंक्रीज कराते जाएंगे। मान लो एक सिलेंडर है, स्टेम को सोचो, तो स्टेम पहले ऐसे ऐसे बढ़ रहा था, बढ़ रहा था, अब धीरे धीरे क्या होता है, ये अपना मोटापा इंक्रीज करता चला जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा एक आम का पेड़ शुरू में कितना पतला सा है, मरियल सा है ना, लेकिन जब वो ग्रोथ करता है, जब वो मैच्योर होता है, बड़ा होता है, तो एक टाइम के बाद वो मोटापा इंक्रीज करने लगता है। तो जो मोटापा इंक्रीज करे, अभी तक लेंथ इंक्रीज हो रही थी इसलिए ये दोनों प्राइमरी थे, अब मोटापा इंक्रीज हो रहा है। मोटापा इंक्रीज करने का काम किसका होता है? लेटरल का। और जब मोटापा इंक्रीज होता है एक पेड़ का, तो हम ऐसी ग्रोथ को सेकेंडरी ग्रोथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेकेंडरी ग्रोथ। तो चलो लिखते हैं, क्या लिखेंगे कि ये कैसा मेरिस्टेम है बच्चों? ये सिलेंड्रिकल मेरिस्टेम है। इससे जैसे हमने सबका नाम डिस्कस किया है तो इसका भी नाम डिस्कस करेंगे। ये इसको लेटरल मेरिस्टेम क्यों कहते हैं? Present on the lateral side, present on the lateral side. ठीक है, ये क्या करता है? ये थिकनेस इंक्रीज करता है प्लांट की, it increases thickness.
और क्या इंक्रीज करता है? थिकनेस वर्ड ना दिया हो तो गर्थ दिया होगा, नहीं तो क्या दिया होगा? डायमीटर दिया होगा, मोटापा। अच्छा, अब आप सोच रहे होगे कि सारे प्लांट का मोटापा बढ़ता है? नहीं, सिर्फ वुडी स्टेम, आम हो गया, पीपल हो गया, नीम हो गया, बरगद हो गया, इनके तुमने मोटापे देखे होंगे बढ़ते हुए, क्योंकि सारे के सारे डाइकॉट्स हैं, है ना। आपने मोनोकॉट्स में शुगर केन ले लो, मेज ले लो, इनमें नहीं देखा होगा बढ़ते हुए। राइस का प्लांट देख लो, मोटा होता है, व्हीट का देख लो, होता है, नहीं होता है। दैट मीन्स ये वाला ग्रोथ सब में हो जरूरी नहीं है। ये दोनों ग्रोथ, प्राइमरी वाला ग्रोथ सब में होता है, सेकेंडरी वाला ग्रोथ नेसेसरी नहीं है। तो जब हम चैप्टर आगे प्रोसीड करेंगे तो हम वहां पर देखेंगे कहां पर जरूरी है और कहां पर नहीं है, ठीक है। ये it increases diameter, therefore they are known as, ठीक है, देयरफॉर, एक second, therefore perform, perform secondary growth. और क्योंकि ये सेकेंडरी ग्रोथ परफॉर्म करते हैं, they are known as, they are known as secondary meristem, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, अभी तक हम ये बोल रहे थे कि अगर इनको प्राइमरी ग्रोथ परफॉर्म करना है तो इनको बचपन से प्रेजेंट होना चाहिए, और ऐसा हम प्लांट्स में देखते भी तो हैं। आप वो लेंथ इंक्रीज होने वाला ग्रोथ उनके बचपन से देखते हो, है ना, बट बचपन में उनका मोटापा क्यों नहीं इंक्रीज हो जाता? दैट मीन्स बचपन से उनके पास ये वाला स्टेम नहीं है। बचपन से उनका मोटापा इसलिए इंक्रीज नहीं होता क्योंकि बचपन से लेटरल मेरिस्टेम है ही नहीं। दैट मीन्स ये बाद में डेवलप होते हैं, जब एक बार प्लांट मैच्योर हो जाता है अपना मोटापा इंक्रीज करने के लिए, थिकनेस इंक्रीज करने के लिए, तब ये बनते हैं। तो ये चीज जरूर लिखना कि lateral meristem form, form after sometimes, formed after some times. ये सब हम ओरिजिन में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी हमने देखा है किसके बेसिस पर बच्चों, पोजीशन के बेसिस पर, जो एपेक्स पर हो एपिकल, जो बीच में हो वो इंटरकैलरी, जो साइड में हो लेटरल। तो मैं आपको एक सिंपल सा इसका डायग्राम भी बना करके दिखा सकती हूँ, ठीक है। ध्यान से सुनना, बनाते हैं यार एक डायग्राम। ये मान लो शूट है, ठीक है, और ये शूट का एपेक्स है, ठीक है, ये शूट का एपेक्स है। अब आप शूट है तो बीच में बहुत सारे नोड्स भी प्रेजेंट होंगे, जस्ट अ सेकेंड, बीच में बहुत सारे नोड्स भी प्रेजेंट होंगे, ये नोड्स हैं, ये नोड्स हैं, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, ये कुछ ज़्यादा ही वो है ना, पतला सा है, इसको थोड़ा मोटा कर देते हैं। ये हमारा एपेक्स स्टेम का, ठीक है। जो मेरिस्टेम शूट के एपेक्स में मौजूद हो, ऐसे मेरिस्टेम को क्या बोलते हैं? ऐसे मेरिस्टेम को हम शूट एपिकल मेरिस्टेम बोलेंगे।
ठीक है, अब ये नोड है, ये क्या है? इंटरनोड है। फिर से ये नोड है, पूरा रिवीजन कर लेंगे हम बच्चों इस डायग्राम से। और ये क्या है? इंटरनोड है। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना बच्चों, ये नोड के पास कौन सा मेरिस्टेम होता है? इंटरकैलरी। तो देखो इंटरकैलरी कहाँ पर मौजूद है? दो इंटरनोड, दो मैच्योर Tissue के बीच में, इसलिए एनसीईआरटी ने इसको डिफाइन किया हुआ है। यहाँ पर नोड के पास जो मेरिस्टेम मिले, नोड के पास जो मेरिस्टेम मिले वो इंटरकैलरी है। और जो साइडवेज प्रेजेंट होते हैं, साइडवेज प्रेजेंट होते हैं सिलेंड्रिकली, उनको हम लेटरल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लेटरल। इसका भी एक डायग्राम मैंने आपको पीजीआर वाले चैप्टर में दिखा रखा है। ठीक है, तो ये हमने सारा का सारा क्या पढ़ लिया बच्चों? ये हमने सारा का सारा पढ़ लिया है on the basis of location. अब हम पढ़ेंगे on the basis of function, जिसका थोड़ा बहुत हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। आ जाओ, एक होता है प्राइमरी मेरिस्टेम और एक होता है सेकेंडरी मेरिस्टेम, जो भी मैंने आपको बताया था। एक होता है सेकेंडरी मेरिस्टेम जो भी मैंने आपको बताया था। जस्ट अ सेकेंड बच्चों, तो हम प्राइमरी मेरिस्टेम को कैसे डिफाइन करेंगे? हम प्राइमरी मेरिस्टेम को डिफाइन करेंगे प्रेजेंट फ्रॉम बिगिनिंग, मतलब बचपन से, बचपन से ये वाला मेरिस्टेम प्रेजेंट होता है प्लांट्स में। और ये वाला मेरिस्टेम किसमें इन्वॉल्व होता है? ये वाला मेरिस्टेम इन्वॉल्व होता है प्राइमरी ग्रोथ में। तो अगर आपसे पूछा जाए बच्चों प्राइमरी मेरिस्टेम का एग्जाम्पल बताओ, तो प्राइमरी मेरिस्टेम का एग्जाम्पल क्या लिख दोगे? एपिकल मेरिस्टेम्स। क्या लिखोगे? एपिकल मेरिस्टेम। और कौन से होंगे? एपिकल में शूट वाला भी आ गया बच्चों और रूट वाला भी आ गया। ठीक है, और कौन सा लिखोगे? अभी हमने पढ़ा इंटरकैलरी मेरिस्टेम, क्योंकि ये दोनों मेरिस्टेम्स बचपन से ही प्रेजेंट हैं, इसीलिए इनको प्राइमरी मेरिस्टेम बोलते हैं और इसीलिए प्राइमरी ग्रोथ कराते हैं। तो तुम यहाँ पे भी लिख सकते हो प्राइमरी मेरिस्टेम का काम क्या है? To perform, to perform primary growth. जितनी बार लिखोगे बच्चों उतना ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा, उतना ज़्यादा रिवाइज होगा। सेकेंडरी मेरिस्टेम क्या होते हैं? They develop later on, they develop later on जब रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, और किसमें इन्वॉल्व होते हैं? They are involve in Secondary growth. Secondary growth क्या होती है? जब प्लांट की थिकनेस इंक्रीज हो जाए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर हमने दो दो बारी लिख लिया है, इसको हटा दो। हाँ, कौन कौन से आते हैं बच्चों? लेटरल मेरिस्टेम्स, ठीक है, लेटरल मेरिस्टेम्स। तो आप आगे वाले चैप्टर में पढ़ोगे, मतलब इसी आगे वाले टॉपिक में इसके चैप्टर में पढ़ोगे, लेटरल मेरिस्टेम्स में क्या आते हैं बच्चों? एक आता है fascicular, vesicular, sorry vascular cambium, ठीक है। एक क्या आता है? इंटर फेसिकुलर कैम्बियम, और एक आता है कॉर्क कैम्बियम। बच्चों अगर मैं चाहूँ तो अभी मैं इसको समझा सकती हूँ, ठीक है। और फेसिकुलर का एक और नाम है, फेसिकुलर का एक नाम है intra fascicular cambium, intra fascicular vascular cambium. चाहो तो मैं अभी इसको बता सकती हूँ, बट अभी मैं बताऊंगी तो आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि ये वाले जो टॉपिक्स है ना वो आगे आने वाले सेकेंडरी ग्रोथ से लिंक्ड है। तो मैं ये समझाती हूँ जब मैं सेकेंडरी ग्रोथ पढ़ाती हूँ, तो stay tuned for that, okay. यहाँ पर हमने प्राइमरी मेरिस्टेम देख लिया, सेकेंडरी मेरिस्टेम। अब आप सोच रहे होंगे कि बनते कैसे हैं, तो थोड़ा फ्लैशबैक पे जाओ बच्चों और पीजीआर वाला चैप्टर याद करो। वहां पर मैंने आपको समझाया है डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन, री डिफरेंशिएशन, जहां पर मैंने एक्सप्लेन किया है that how primary meristems are formed and how secondary meristems are formed. चलो रिवाइंड करो टेप को बच्चों। ये टॉपिक यार एनाटॉमी में भी आपको काम आएगा, ठीक है, ये टॉपिक आपको एनाटॉमी में भी काम आएगा। सुनना कैसे, स्टार्ट करते हैं हम, स्टार्ट करते हैं लाइफ। जैसे हम बोलते हैं जाइगोट है, जाइगोट डिवाइड करता है तो एम्ब्रियो बनता है, एम्ब्रियो आगे डिवाइड करता है, दैट मींस एम्ब्रियो वाली स्टेज में कोई डिवाइडिंग सेल है, तो वो सेल जो एम्ब्रियो स्टेज पर है हम उसको क्या बोलते हैं? प्रो एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम। ऐसे लिखो, ऐसे लिखो, जस्ट अ सेकेंड, ऐसे लिखना, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम, या हम इसको बोलते हैं प्रो मेरिस्टेम। अब यही है जो आगे जाकर के सारा काम करेगी। अब देखना कैसे क्या होता है, ये स्टेज पढ़ना बहुत जरूरी है बच्चों, बहुत बेसिक है जो आपको आगे के चैप्टर्स में भी काम आएगा। सबसे पहले क्या होता है, इस, इस मेरिस्टेम से जो मेरिस्टेम बनता है उस मेरिस्टेम को हम बोलते हैं प्राइमरी मेरिस्टेम। प्राइमरी मेरिस्टेम। तो प्राइमरी मेरिस्टेम को कैसे डिफाइन करोगे? प्राइमरी मेरिस्टेम को आप डिफाइन करोगे वो सेल जो डायरेक्टली किससे बन रही है, एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम से बन रही है। किससे बन रही है? एम्ब्रियोनिक मेरिस्टेम से बन रही है। तो इसमें कौन-कौन से आ जाते हैं एग्जाम्पल बच्चों? उस दिन मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए थे। इसमें आपको याद रखना है एपिकल मेरिस्टेम, एपिकल मेरिस्टेम और क्या हो गया है बच्चों, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। ये सारे क्या हैं? प्राइमरी मेरिस्टेम है, प्राइमरी मेरिस्टेम है। मेरिस्टेम्स होते क्या हैं? They are dividing cells, they are dividing cells. क्या इनका कोई स्पेसिफिक फंक्शन है? नहीं, there is no specific function. क्यों? स्पेसिफिक फंक्शन तो तब होता ना जब ये डिफरेंशिएशन का रिजल्ट होते। डिफरेंशिएशन का रिजल्ट नहीं है। जब ये बार बार डिवाइड कर रहे हैं दैट मीन्स ये जी नॉट में नहीं जा सकते। जी नॉट में जाते तो स्पेसिफिक फंक्शन आता, अभी नहीं है। फिर क्या होता है, फिर अभी हमने पढ़ा ना कि मेरिस्टेमेटिक सेल जब तक चाहे डिवाइड कर सकता है, जब मूड करेगा जी नॉट में जा सकता है। और जी नॉट में जाने वाले प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? डिफरेंशिएशन। तो आओ चलते हैं यार आगे के प्रोसेस में चलते हैं। जब मेरिस्टेमेटिक सेल, एक सेकेंड, तो एरो थोड़ा इधर लगाते हैं, हाँ, जब मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड करना बंद कर दे, ध्यान से सुनते रहना, ठीक है, डिवाइड करना बंद कर दे तो वो बनाता है प्राइमरी मेरिस्टेम। जब डिवाइड करना बंद करेगा तो वो बनाएगा प्राइमरी Permanent tissue. क्या बनाएगा? Primary permanent tissue. ध्यान से सुनते रहना तब समझ में आएगा, ठीक है। लिख दिया। ये किससे बना? जब प्राइमरी मेरिस्टेम ने क्या किया बच्चों, जब प्राइमरी मेरिस्टेम ने डिफरेंशिएशन शो किया। क्या शो किया? डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन में क्या होता है? डिफरेंशिएशन में दो चीज होगी। डिफरेंशिएशन में दो चीज होगी। Number one, loss of division. अब ये डिवाइड नहीं कर सकते। अब ये जो प्राइमरी Permanent Tissue बन के आए हैं ना, अब there will be no activity of division. तो इनका काम क्या होगा? स्पेसिफिक फंक्शंस को परफॉर्म करना। That means gain of, that means gain of specialization, gain of specialization. ठीक है, तो याद रखना है कि प्राइमरी Permanent Tissue किससे बनते हैं, किस प्रोसेस से बनते हैं? डिफरेंशिएशन से बनते हैं। कौन डिफरेंशिएशन में जाता है? Primary meristem. और कौन कौन से प्राइमरी Permanent Tissue होंगे बच्चों, याद करना। प्राइमरी Permanent Tissue के नाम है, सबके आगे प्राइमरी लगा होगा। Primary xylem, primary phloem, प्राइमरी मेडुलरी रेज। अभी आपको कुछ नाम थोड़े अननोन लग रहे होंगे क्योंकि आपने एनाटॉमी वाला चैप्टर नहीं पढ़ा है, बट डोंट वरी, सब क्लियर हो जाएगा। प्राइमरी मेडुलरी रेज, ये सारे तुम्हारे क्या हैं बच्चों? ये सारे हमारे प्राइमरी Permanent Tissue हैं, ठीक है। साथ ही साथ इफ यू रीड एनसीईआरटी तो उसमें लिखा हुआ है ट्रैकेरी एलिमेंट्स। ट्रैकेरी एलिमेंट्स मतलब ट्रैकीड्स, वो किसका पार्ट होता है? जाइलम का पार्ट होता है। क्योंकि वो एनसीईआरटी में दिखा हुआ है पूरा अच्छी तरीके से, तो मैं उसको स्पेसिफिकली दिखा देती हूँ। ये देखो, इसमें उन्होंने एग्जाम्पल दिया है ट्रैकियरी एलिमेंट्स का लेकर के, जो जाइलम का ही पार्ट है बच्चों, ठीक है। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ट्रैकरी एलिमेंट्स किसका रिजल्ट होती हैं? वो डिफरेंशिएशन का रिजल्ट होती हैं। तो जब tracheidae elements they are the result of differentiation, है ना, मतलब कुछ स्पेसिफिक होंगे। क्या करते हैं? There is a loss of protoplasm, there is a loss of protoplasm, और प्रोटोप्लाज्म जैसे निकल गया ट्रैकरी एलिमेंट्स क्या हो जाती हैं? डेड। इसलिए तो हम जाइलम को भी डेड बोलते हैं ना। जाइलम अगर डेड याद है तो ट्रैकरी एलिमेंट्स भी याद होगा। और किसकी डिपोजिशन होती है बच्चों? लिग्निन की डिपोजिशन होती है। किसकी डिपोजिशन होती है? लिग्निन की डिपोजिशन होती है। ये सब क्यों होता है? ये सब इसलिए होता है क्योंकि ट्रैकीड्स और वेसल्स का काम होता है पानी और मिनरल्स का कंडक्शन कराना। तो ये अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, लिग्निन की डिपोजिशन हो रही है, थिकनिंग हो रही है, तो मजबूत कर रहे हैं कि पानी को कितने भी टेंशन में हो, ठीक है, कितना भी ज्यादा प्रेशर हो, ट्रैकीड्स और ट्रैकरी एलिमेंट्स जिनको कहते हैं हम, वो आसानी से पानी का फ्लो करा सकते हैं। दैट मीन्स ट्रैकिड्स एक स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए क्या हुए हैं? डिफ्रेंशिएट हुए हैं। एक स्पेसिफिक फंक्शन को स्पेशलाइज कराने के लिए, स्पेशलाइजेशन में जाने के लिए वो कौन सा शो किया है? डिफरेंशिएशन। तो कभी भी क्वेश्चन आए कि प्राइमरी Tissue, चाहे तुम इनके एग्जाम्पल्स ले लो चाहे इनके एग्जाम्पल्स ले लो, ये किसके रिजल्ट है, तो याद रखना डिफरेंशिएशन के। तो ये टॉपिक हमने पढ़ लिया है कि डिफरेंशिएशन क्या है। अब इनका क्या होगा रे, क्या होगा बच्चों इनका? Primary permanent tissue, primary permanent tissue, उस टेबल को आगे हम कंटिन्यू करते हैं सीक्वेंस को। प्राइमरी Permanent Tissue, जब चाहे हमने यार एक लाइन लिखी थी ना सेल साइकिल में, याद करो सेल साइकिल में जब हमने लिखा था तो हमने ये लिखा था कि जी नॉट वाले सेल, अभी अभी ये सारे किसमें मौजूद हैं? Tracheidae element, xylem, phloem, primary medullary, सब किसमें मौजूद है? जी नॉट में। तो ये डिवाइड नहीं कर रहे हैं, लिखा तो हुआ है हमने कि ये डिवाइड नहीं कर रहे हैं। फिर हमने एक लाइन लिखी थी, ये तब कर सकते, तब तक डिवाइड नहीं करेंगे जब तक इनकी जरूरत ना पड़े। अगर इनको डिवीजन करना है तो ये दोबारा से सेल साइकिल में आ सकते हैं, है ना, दोबारा से सेल साइकिल में आ सकते हैं। तो दोबारा से सेल साइकिल में आने वाले प्रोसेस को क्या बोलते हैं यार? दोबारा से आने वाले साइकिल को हम बोलते हैं डी डिफरेंशिएशन।
डी का मतलब क्या होता है यार, जहां पे भी डी लग जाए, जैसे डी कार्बोक्सिलेशन था तो डी मतलब रिमूवल, ठीक है, ऐसे रिलेट करोगे बच्चों, डी का मतलब क्या है, रिमूवल, रिमूवल है ना। तो डी डिफरेंशिएशन में किसका रिमूवल हुआ, किसका लॉस हुआ, रिमूवल कह लो या लॉस कह लो, तो किसका लॉस हुआ बच्चों, लॉस ऑफ स्पेशलाइजेशन, ठीक है। और किसका गेन होगा, गेन ऑफ, गेन ऑफ फिर से क्या, डिवीजन। तो जब एक प्राइमरी Permanent Tissue दोबारा से सेल साइकिल सेल डिवीजन वाले प्रोसेस में आता है, उस फिनोमिना को हम डी डिफरेंशिएशन बोलते हैं। और जो सेल बनती है उसको हम सेकेंडरी मेरिस्टेम बोलते हैं। तो बच्चों ये याद रखना है कि सेकेंडरी मेरिस्टेम किसकी वजह से बनता है, सेकेंडरी मेरिस्टेम हमेशा डी डिफरेंशिएशन का रिजल्ट होता है, ठीक है। अब आपको सेकेंडरी मेरिस्टेम्स के एग्जाम्पल याद होने चाहिए। अगर एनाटॉमी पढ़ लिया होता तो बच्चों याद रहते, बट एनीवेज अभी आपने जो याद रखने हैं वो है आपका cork cambium, interfascicular cambium, interfascicular cambium, ये सारे सेकेंडरी मेरिस्टेम्स हैं, ठीक है। और आप एनाटॉमी में पढ़ोगे ये सेकेंडरी ग्रोथ कराते हैं, मतलब प्लांट्स की थिकनेस बढ़ाते हैं। अब क्या होता है यार, ये सेकेंडरी मेरिस्टेम, सेकेंडरी मेरिस्टेम जब तक चाहे डिवाइड करेंगे, जब तक उनको करना है यार नए सेल्स ऐड करते रहेंगे। फिर ये क्या कर सकते हैं, सेल साइकिल को छोड़ दे सकते हैं। सेल साइकिल को छोड़ करके ये जी नॉट स्टेज में जा सकते हैं, जिसको हम इनएक्टिव स्टेज बोलते हैं, है ना। और उस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, मतलब जी नॉट में जाने का मतलब है फिर से डिफरेंशिएट कर रहे हैं। जी नॉट में जाने का मतलब क्या है, फिर से, फिर से के लिए वर्ड क्या लगता है, री। री का मतलब क्या होता है, रिपीट। किसका रिपीट, डिफरेंशिएशन का रिपीट, ठीक है, डिफरेंशिएशन का रिपीट। और हमने पढ़ा था जब डिफरेंशिएशन होती है तो दो बातें होती हैं। कौन सी दो बातें होती है? डिफरेंशिएशन का मतलब अब डिवीजन नहीं होगी, क्योंकि डिवीजन की एबिलिटी सिर्फ इनके पास होती है, मेरिस्टेम के पास होती है। अब डिवीजन नहीं होगी तो कुछ तो होगा, क्या होगा, स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करेंगे, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम स्पेशलाइजेशन बोलते हैं। और इस प्रोसेस की वजह से, रीडिफरेंशिएशन की वजह से बनते क्या हैं, secondary permanent tissue, secondary permanent tissue बच्चों, ठीक है, क्या बनते हैं बच्चों, सेकेंडरी Permanent Tissue. और इसके एग्जाम्पल्स क्या याद रखोगे, इसके एग्जाम्पल्स हैं बच्चों सेकेंडरी जाइलम, सेकेंडरी फ्लोएम, ठीक है, secondary medullary rays, secondary medullary rays, secondary cortex, कॉर्क सेल। यहां पर भी एक और ऐड कर देना, primary cortex. Do not worry, अभी आपको अगर ये नाम नहीं सुनाई दिए हैं कभी तो एक चैप्टर है एनाटॉमी, ये सारा कुछ उसमें पढ़ोगे। कर लिया, देख लिया, याद आ गया होगा। वहां पर पूरे एग्जाम्पल्स के साथ हमने पढ़ा हुआ है, पूरा का पूरा प्रोसेस पढ़ा हुआ है, और वो प्रोसेस इस चैप्टर में काम आएगा, ठीक है, वो प्रोसेस इस चैप्टर में काम आएगा, रिविजन कर लेना, ठीक है। आओ आगे बढ़ते हैं बच्चों। हमने Meristematic Tissue का दोनों बेसिस कवर कर लिया है, ओरिजिन भी कवर कर लिया है, और साथ ही साथ हमने इसका बेसिस मतलब पोजीशन वाला भी कवर कर लिया है। अब हम बात करेंगे Permanent Tissue की। किसकी? Permanent Tissue की। जो Permanent Tissue होता है ना बच्चों, ये दो टाइप्स के होते हैं। किसके? दो टाइप्स के। एक होता है सिंपल Permanent Tissue, एक होता है बच्चों सिंपल Permanent Tissue, और एक होता है complex Permanent Tissue. Complex Permanent Tissue. आज इस वाले lecture में we have to cover simple Permanent Tissue. Complex Permanent Tissue अगले lecture में कंप्लीट करेंगे। सिंपल Permanent Tissue को अगर मैं डिफाइन करूं तो आप क्या बोलोगे? Why it is said to be simple? Simple क्यों बोला जाता है? Because they are made of, ऐसे लिखते हैं, they are made up of, made up of one type, one type of cells. क्योंकि एक ही टाइप ऑफ सेल्स के बने होते हैं, इसीलिए इनको सिंपल बोला जाता है। अब मेरा आपसे सवाल ये है बच्चों कि इस वन टाइप का मतलब क्या है? इस वन टाइप का मतलब है कि जो भी सेल्स होंगे इसमें उनका स्ट्रक्चर और फंक्शन, स्ट्रक्चर और फंक्शन सिमिलर होगा, तो कॉम्प्लेक्सिटी आई ही नहीं। इसीलिए ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम बोलते हैं सिंपल Permanent Tissue. जैसे, जैसे बच्चों सिंपल Permanent Tissue में आपको कितने टाइप्स पढ़ने हैं? सिंपल Permanent Tissue में आपको पढ़ने हैं थ्री टाइप्स ऑफ सेल। कौन कौन से हैं वो three types of cell? Number one parenchyma, number two collenchyma and number three sclerenchyma. तो याद करो बच्चों, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है Parenchyma, Collenchyma एंड Sclerenchyma. तो अगर Parenchyma का है तो Parenchyma के सारे के सारे सेल हैं, तो ऑब्वियसली स्ट्रक्चर भी सेम होगा, फंक्शन भी सेम होगा। Same goes with collenchyma, same goes with sclerenchyma. That is why इनको किसके अंदर रखा गया है? इनको रखा गया है हमारे सिंपल Permanent Tissue के अंदर, ठीक है। तो आओ डिटेल में पढ़ते हैं इन तीनों सेल्स के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Parenchyma के बारे में। किसके बारे में? Parenchyma के बारे में। तो हेडिंग दे दो बच्चों, Parenchyma. अब एक एक करके पढ़ेंगे बच्चों। Parenchyma सबसे पहले पढ़ रहे हैं। तो Parenchyma सबसे पहली बात तो जो हम पढ़ेंगे that it is living cell, ठीक है। तो सेल वाले ही चैप्टर में हमने पढ़ लिया था यार, अगर हम किसी को लिविंग बोल रहे हैं that means उसमें प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट होगा, क्योंकि प्रोटोप्लाज्म को हम living component of the cell बोलते हैं। सो ये कैसा सेल है? Living cell, and it form bulk of the main plant. अगर हम प्लांट बॉडी को कट करके देखें ना, तो सबसे ज्यादा जो सेल नजर आते हैं उनके अंदर वो इसी के बने होते हैं। Major portion it is formed by parenchymatous cells, so इसलिए बोलते हैं बल्क या मेजर पोर्शन। इसके अलावा लिविंग तो है ही, और थिन सेल वॉल होता है। तभी देखो शुरू में हमने लिखा था ये है क्या, Permanent Tissue है ना, और हमने लिखा था Permanent Tissue में जो वॉल है वो थिन भी हो सकती है। तो Parenchyma में देखो थिन ही है। और ये थिन सेल वॉल बना किसका होता है? It is made up of, made up of cellulosic cell wall, ठीक है। और सेल्यूलोज होगा तो ऐसे याद रख सकते हो, थिन होगा। और ऐसे सेल कैसे होंगे बच्चों? लिविंग होंगे। कैसे होंगे? लिविंग होंगे। अगर मैं स्पेस की बात करूं तो स्पेस यहां पर जो इंटरसेलुलर स्पेस है, इंटरसेलुलर स्पेस है वो प्रेजेंट भी हो सकती है और एब्सेंट भी हो सकती है। आप आगे जब एनाटॉमी पढ़ोगे, Tissue सिस्टम पढ़ोगे, तो वहां पर हम कुछ ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स देखेंगे जहां पर भर भर के इंटरसेलुलर स्पेस है। आप देख सकते हो कितने लूजली अरेंज्ड हैं और ये कितने सारे स्पेसेस प्रेजेंट हैं। इन स्पेसेस को इंटरसेलुलर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये दो सेल के बीच की स्पेस है, है ना। और आप ऐसे भी पेरेन्काइमेटस सेल्स के ग्रुप देखोगे जो टाइटली पैक्ड होते हैं। टाइटली पैक्ड होने की वजह से आप देखो यहाँ पर कोई स्पेस प्रेजेंट नहीं है, तो यहाँ पर स्पेस एब्सेंट है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों कंडीशन आती है। और क्या याद रखना है बच्चों हमें? हमें याद रखना है इसका शेप। इसका शेप ओवल भी हो सकता है, स्फेरिकल भी हो सकता है, राउंड भी हो सकता है, इलोंगेटेड भी हो सकता है और पॉलीगोनल भी हो सकता है, ठीक है। ये सारे पॉसिबल शेप्स हैं, बट इन सारे सेल्स का जो डायमीटर है वो क्या होता है? लगभग सेम। देयरफॉर इनको क्या बोलते हैं? आइसोडायमेट्रिक सेल्स। आइसो वर्ड लग गया मतलब सेम, आइसो वर्ड लग गया मतलब सेम, ठीक है। और हमने सारा कुछ पढ़ लिया बच्चों कि लिविंग सेल है, डेड सेल है, तो दे आर लिविंग सेल, ठीक है। हमने उसकी वॉल पढ़ ली, हमने उसका केमिकल कॉम्पोजिशन पढ़ लिया, स्पेस प्रेजेंट होते हैं ये पढ़ लिया। अब हमें पढ़ना है उसका फंक्शन। क्या पढ़ना है उसका? फंक्शन। तो आओ स्टार्ट करते हैं एक एक करके फंक्शन पढ़ना। तो ये Permanent Tissue में ना, तो हमने तो पढ़ा था कि Permanent Tissue का फंक्शन है खाने को स्टोर करना, तो ये स्टोरेज कर सकता है खाने की, कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में कर सकता है बच्चों, या और भी जो रिजर्व फूड का फॉर्म होता है वो स्टोर कर सकता है। और they can either help in secretion as well, ठीक है। इसके बाद they help in synthesis of food. अब आप सोच रहे होगे खाना तो तभी बन सकता है जब इनके पास क्या हो, जब इनके पास क्लोरोप्लास्ट हो। यस डेफिनेटली आप सही सोच रहे हो। तो ये सिंथेसिस तभी करा सकते हैं if they have, if they have chloroplast. अगर ये खाना बना पा रहे हैं बच्चों, इनके पास मतलब क्लोरोप्लास्ट है, तो ऐसे Parenchyma, ऐसे Parenchyma जिनके पास क्लोरोप्लास्ट मिले, ऐसे एक Parenchyma को हम क्या बोलते हैं? Sclerenchyma. तो अगर डायरेक्टली आपसे पूछ लिया गया कि Sclerenchyma का फंक्शन क्या है, तो क्या बताओगे बच्चों कि Sclerenchyma का फंक्शन होता है फोटोसिंथेसिस या सिंथेसिस ऑफ फूड, ठीक है। इसके अलावा बच्चों एक और फंक्शन है इसका, ठीक है, एक और फंक्शन है, that is to provide, to provide buoyancy, to provide buoyancy. Buoyancy का मतलब क्या होता है? फिजिक्स में पढ़ते हो बच्चों आप, दैट मीन्स फ्लोटिंग प्रॉपर्टी। और फ्लोटिंग तो पानी में ही करोगे, है ना, और पानी में हम क्यों करते हैं, मतलब हमें, हमें तो जरूरत नहीं है। ऐसे कुछ प्लांट्स होते हैं बच्चों जो पानी में रहते हैं, उन प्लांट्स को क्या बोलते हैं? एक्वेटिक प्लांट्स, और ज्यादा स्पेसिफिक हो जाए तो हाइड्रोफाइट्स बोलते हैं। तो आपने देखा होगा कि जो हाइड्रोफाइट्स होते हैं वो पानी पर फ्लोट कर पा रहे होते हैं। कैसे कर पाएँगे यार, कैसे कर पाएँगे पानी पर फ्लोट? दैट मीन्स उनके पास कोई ना कोई सेल ऐसा है जो उनको फ्लोटिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड कर रहा है। उस फ्लोटिंग प्रॉपर्टी को हम बायोन्सी बोलते हैं। उस फ्लोटिंग प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं? बायोन्सी, ठीक है। दैट मीन्स ये कहाँ पर होता है, किसमें प्रोवाइड करेगा? हाइड्रोफाइट्स में। किसमें प्रोवाइड करेगा बच्चों? हाइड्रोफाइट्स में। That means you can say कि Parenchyma plus air cavities, क्योंकि जब Parenchyma के पास एयर कैविटीज होंगी तभी तो फ्लोटिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे हम जब जाते हैं तो हम बड़ी बड़ी ट्यूब ले जाते हैं, उस ट्यूब में गैस ही तो भरा होता है, हम उसमें बैठ जाते हैं, क्योंकि अगर हमें स्विंग नहीं आती तो हमें इन सारे तरीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है फ्लोट करने के लिए, है ना, क्योंकि हम नॉर्मली फ्लोट नहीं कर सकते। तो आप कह तो सकते हो ये क्या है, फॉर एग्जाम्पल ये Parenchyma है, इस Parenchyma में ये भर भर के क्या मौजूद है, ये एयर मौजूद है, ठीक है। जितने भी Parenchyma के सेल्स हैं और अगर ये सेल्स पानी वाले प्लांट्स में मिल रहे हैं तो इनमें क्या मिल रहा है, एयर। तो ये क्या है बच्चों, कैसे सेल हैं, Parenchyma, है ना, और इस Parenchyma के अंदर क्या भरा हुआ है, एयर। तो ऐसे पेरेन्काइमेटस सेल्स को हम क्या बोलते हैं, एरेनकाइमा। ऐसे पेरेन्काइमेटस सेल्स को हम क्या बोलते हैं, एरेनकाइमा। तो अगर सवाल पूछा जाए कि एरेनकाइमा कहाँ मिलता है, एक्वेटिक प्लांट्स में, हाइड्रोफाइट्स में। काम क्या होता है, फ्लोटिंग प्रॉपर्टी प्रोवाइड करना, ठीक है। तो हमने ये भी डिस्कस कर लिया बच्चों। अब हम किसकी बात करेंगे, सेकेंड सेल की, सेकेंड Permanent Tissue की, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है Collenchyma, ठीक है, जिसका नाम है Collenchyma. तो Collenchyma क्या होता है बच्चों, Collenchyma एक लिविंग Tissue है, दैट मीन्स इसका भी प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट है। ये एक इलास्टिक Tissue है, ठीक है, और ये एक मैकेनिकल Tissue है। कैसे Tissue है, ये एक ये लिविंग Tissue है, मैकेनिकल इलास्टिक Tissue है एंड मैकेनिकल Tissue. और मैकेनिकल वर्ड जहां पर भी लग जाए उसका मतलब होता है स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। किसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे, ऑब्वियसली प्लांट्स के अंदर है तो प्लांट को ओवरऑल सपोर्ट और स्ट्रेंथ इससे मिलता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप बात करें तो इनका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि इनके पास कॉर्नर थिकनिंग्स होती हैं, सेल के कॉर्नर्स पर थिकनिंग प्रेजेंट होती है, कॉर्नर्स थिकनिंग। और इसी कॉर्नर थिकनिंग की वजह से आपको कोई स्पेसेस दो सेल के बीच में दिखाई नहीं देते हैं, इसीलिए हम बोलते हैं that intercellular spaces are absent. For example मैं बहुत सारे Collenchyma के सेल्स बनाऊं, ठीक है, क्या बना रहे हैं हम, Collenchyma के सेल्स बना रहे हैं, बट इन सेल्स के बीच में आपको, इन सेल्स के बीच में आपको जो स्पेस है ना, ये खाली, ये खाली नहीं रहता बच्चों, इनके सबके कॉर्नर्स थिक होते हैं और इसी थिकनिंग की वजह से, ऐसी थिकनिंग जो कॉर्नर पे हो रही है उसको क्या बोल रहे हैं, कॉर्नर थिकनिंग। और इसी थिकनिंग की वजह से इनके पास बीच में कोई खाली स्पेस नहीं है, तभी हम बोलते हैं स्पेस इज एब्सेंट। और ये कॉर्नर थिकनिंग किस किस की बनी हुई है, किस किस के डिपोजिशन से, सेल्यूलोज, ठीक है, तभी ये लिविंग है। साथ ही साथ किससे, हेमी सेल्यूलोज, ठीक है। और इनके सेल वॉल में क्या होता है? इनके सेल वॉल में पेक्टिन होता है, यही इसको इलास्टिक प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है। तो हमने सेल वॉल का कॉम्पोजिशन देख लिया, हमने इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर भी देख लिया है, ठीक है। अब इनका शेप देख लेते हैं बच्चों, इनका शेप कैसा होता है, आओ देखो। इनका शेप होता है ओवल हो सकता है, शेप कैन बी ओवल, और क्या हो सकते हैं, स्फेरिकल, और क्या हो सकते हैं बच्चों, पॉलीगोनल, और क्या हो सकते हैं, पॉलीगोनल। ये तीन शेप्स आपने याद रखने हैं, ठीक है। प्रेजेंट कहाँ होते हैं? They are present below epidermis, they are present below epidermis. Epidermis क्या होता है बच्चों? आउटर मोस्ट लेयर है। मान लो आप आ, कोई भी पार्ट काट रहे हो प्लांट का, फॉर एग्जाम्पल लीफ का ही कट कर लो, क्योंकि आपको पता है ना, ये मान लो लीफ है अगर, तो लीफ का जो स्टॉक होता है उसको हम क्या बोलते हैं, पेटियोल। आपको पता है पेटियोल कितनी पतली है, है ना। तो इसको अभी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना है, तो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए इस पे क्या लगा होता है, Collenchyma. तो मान लो हम इस लीफ को कट कर रहे हैं, तो जब हम सबसे पहले कट करके इसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे, जो सबसे बाहर वाली लेयर होती है उसको हम बोलते हैं एपिडर्मिस। एपी का मतलब सबसे बाहर, और इस एपिडर्मिस के ही नीचे तुम्हें मिलता है क्या, हाइपोडर्मिस। इसको हाइपोडर्मिस क्यों बोलते हैं बच्चों? क्योंकि ये layer it is present below the epidermis. Hypo का मतलब होता है नीचे। तो ये जो सेल होगी ना, ये Collenchyma, सॉरी ये जो हाइपोडर्मिस है, ये किस सेल की बनी होगी? ये Collenchyma की बनी होगी। तो ऐसे सेल को हम कॉलेनकाइमेटस बोलते हैं और ऐसे हाइपोडर्मिस को कॉलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉलेनकाइमेटस हाइपोडर्मिस, ठीक है। तो इसकी हमने प्रेजेंस देख ली है। दूसरा आपने इसका याद रखना है बच्चों, ये मोनोकॉट्स में नहीं दिखाई देता, they are absent in monocots, ठीक है। और आपको पता है एक्सेप्शन से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यू शुड नो कि Collenchyma कभी भी आपको मोनोकॉटिलेडनस प्लांट में नहीं दिखाई देगा, ठीक है। अब हम इसका क्या करते हैं बच्चों, अब हम इसका फंक्शंस पढ़ लेते हैं, ठीक है। क्या फंक्शन होगा, हमने पहले ही पढ़ लिया था कि इसका जो फंक्शन होगा, एक तो क्या होगा, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना, ठीक है। तो सबसे पहले लिखते हैं इट प्रोवाइड मैकेनिकल स्ट्रेंथ, किसको, इसको प्रोवाइड मैकेनिकल सपोर्ट लिख सकते हो या स्ट्रेंथ लिख सकते हो, सपोर्ट टू यंग स्टेम young stem and petiole of leaf, petiole of leaf, ठीक है, ये इसका मेन काम है। कभी कभार किताबों में ये भी लिख देता है कि इनका काम फूड सिंथेसिस में भी होता है, बट मेजरली हमारी एनसीईआरटी में फूड सिंथेसिस किसके लिए लिखा हुआ है, Parenchyma के लिए लिखा हुआ है। बट अगर Parenchyma कभी ऑप्शन में ना हो, अगर पूछ लिया जाए तो याद रखना इनका भी काम हो सकता है, ठीक है, इनका भी काम फूड में सिंथेसिस कराना हो सकता है, बट ये तभी करा सकते हैं बच्चों जब इनके पास क्या हो, ये तभी करा सकते हैं जब इनके पास क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट हो। बट यहाँ पर ऐसा कोई स्पेसिफिक नाम हमें याद नहीं रखना है, जैसे हमने वहाँ पर Collenchyma याद रखा था ना, यहाँ पर ऐसा नहीं, तो हमने फंक्शन भी कवर कर लिया है। अब नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे बच्चों वो क्या है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे Sclerenchyma, जो तीसरा टाइप ऑफ Permanent Tissue है। तो यार हम नाइन्थ क्लास से पढ़ना शुरू कर देते हैं कि जो Sclerenchyma है, पहली बात तो जिस वर्ड से लिया गया है ना, इसका मतलब ही क्या होता है, हार्ड Tissue. सॉफ्ट तो ये बिल्कुल भी नहीं है। And moreover they are what, dead. Dead का मतलब है कि they are devoid of protoplasm, that means protoplasm क्या होता है बच्चों, नहीं होता है, ठीक है। सेल वॉल कैसे होते हैं, थिक होते हैं, ठीक है। इसलिए हमने जब Permanent Tissue लिखा था तो हमने थिन और थिक दोनों लिखा था। थिन किसमें, Parenchyma में, थिक किसमें, इन दोनों में, कॉलन और इसमें, ठीक है। और सेल वॉल किसके बने होते हैं, it is made of cellulose plus hemicellulose, hemicellulose plus lignin. Lignin की ही डिपॉजिशन इनको थोड़ी थिक बना देती है, और जहां जहां पर सेकेंडरी वॉल में, ठीक है, लिग्निन प्रेजेंट होगा, वो वाली वॉल इम्परमिएबल हो जाती है पानी के, इम्परमिएबल टू वाटर। अच्छा, अभी जब मैंने आपको शुरू में बताया था तो मैंने बोला था सेल्यूलोज है तो वो लिविंग कहलाते हैं, वो थिन कहलाते हैं। सिमिलरली याद रखना जहां जहां पर लिग्निन का डिपॉजिशन है वो सेल तुम्हारी मोटी हो जाती है और वो थिक हो जाती है और वो डेड हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि ना अंदर पानी आ रहा है ना इससे बाहर जाएगा, क्योंकि कैसी है ये, परमिएबल है, ठीक है। तो जब किसी चीज को डेड बनाना है, और डेड बनाने का रीजन होता है यार, डेड बनाने का रीजन होता है, आपको पता चलेगा, एक तो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करनी है, ठीक है, दूसरा इसका स्पेसिफिक फंक्शन हो जाता है कि आसानी से ये कंडक्शन वगैरह करा सकते हैं। आप पढ़ोगे क्योंकि यह फाइबर्स जाइलम में भी मिलते हैं, और आपको पता है जाइलम का काम क्या होता है, पानी और मिनरल्स का कंडक्शन कराना। ये फाइबर्स फ्लोएम से भी एसोसिएटेड होते हैं, और फ्लोएम का काम क्या है, फ्लोएम का काम क्या होता है बच्चों, फूड को ट्रांसलोकेट कराना, ठीक है। तो वो हम बातें आगे करेंगे, बस इतना भी याद रख लो कि यहाँ पर लिग्निन की डिपोजिशन होती है जिसकी वजह से सेल क्या हो जाता है, इम्परमिएबल हो जाता है, ठीक है बच्चों। तो और लिग्निन से ही आपको क्या मिलती है, लिग्निन से ही, जैसा मैम ने अभी आपको बताया, इट प्रोवाइड, क्योंकि डेड हो जाता है तो इट प्रोवाइड मैकेनिकल स्ट्रेंथ। तो हमें यहाँ से ये तो समझ में आ गया है यहाँ से ये तो समझ में आ गया है कि Sclerenchyma का जो ओवरऑल फंक्शन है, जो ओवरऑल फंक्शन है वो है क्या? To provide mechanical strength, to provide mechanical strength. ठीक है बच्चों, स्ट्रेंथ देख ली हमने। इसके बाद लिग्निन से और क्या होता है वो भी लिख लेते हैं, जैसा भी हमने डिस्कस किया कि इसकी वजह से ही सेल्स बिकम, कौन सी सेल्स? Sclerenchyma की cells become strong and rigid, तभी तो ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर पा रही हैं। तो लिग्निन की डिपोजिशन से क्या हो रहा है? मैकेनिकल स्ट्रेंथ मिल रही है ओवरऑल, क्योंकि सेल स्ट्रॉन्ग एंड रिजिड हो जा रही हैं, और इसकी वजह से वो डेड भी हो रही हैं, और इसी की वजह से वो इम्पर, क्योंकि थिक हो जाती हैं इसकी डिपोजिशन से, तो वो इम्परमेबल हो जाती हैं पानी से। ठीक है, और इसकी जो सेल्स होती है ना, सेल्स आर पिटेड। पिटेड का मतलब क्या होता है बच्चों? प्रेजेंस ऑफ पिट्स, जो हमने सेल वाले चैप्टर में पढ़ा था। पिट्स क्या होता है बच्चों? जहां पर सेकेंडरी वॉल प्रेजेंट नहीं होती है। तो Sclerenchyma में वैसे तो हम बोलते हैं कि सेकेंडरी वॉल है, बट ऐसी जगह भी है जहां पर सेकेंडरी वॉल नहीं होता, जिसकी वजह से क्या बन जाता है बच्चों? पिट्स। अब थोड़ा सा रिवाइज कर लो, पिट्स भूल गए होगे अगर तो, ठीक है, भूल गए होगे तो रिवाइज कर लो, कोई नहीं, अभी मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। ठीक है, प्राइमरी वॉल होता है प्लांट में, ये हमने क्या बनाया? प्राइमरी वॉल। ठीक है, प्राइमरी वॉल पतली होती है, सिंगल लेयर होती है, और इसी के अंदर क्या बनता है? इंटरनल वॉल। बट आपको पता है जो इंटरनल वॉल होता है, ठीक है, उसका नाम होता है सेकेंडरी वॉल, क्योंकि हम प्लांट्स कैसे हैं? लिविंग ऑर्गेनिज्म। लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ हमेशा इंटरनल होती है, इंट्रिंसिक होती है। तो अब मैं इसके अंदर क्या बनाने वाली हूँ? अब मैं इसके अंदर बनाने वाली हूँ सेकेंडरी वॉल। ठीक है, जैसे सेकेंड, जैसे सेकेंड बच्चों, ये क्या बन गया है? सेकेंडरी वॉल। तो आप देख सकते हो कितना थिक बनाया है, जनरली ऐसा ही होता है, है ना। तो Sclerenchyma के जो सेल्स होते हैं उनमें सेकेंडरी वॉल की डिपोजिशन होती है, थिक तो होता ही है, और उस सेकेंडरी वॉल में क्या होता है? उस सेकेंडरी वॉल में स्पेशल एक केमिकल होता है, दैट इज लिग्निन, जो इसको डेड बना देता है। ठीक है, बट होता क्या है बच्चों, ये हो तो गया, बट हमने तो हर जगह सेकेंडरी वॉल बना दी है ना, इनके में बहुत जगह ऐसी हैं जहां पर सेकेंडरी वॉल नहीं बनता है, जहां पर सेकेंडरी वॉल नहीं बनता है, जैसे यहां पर, ये देखो यहाँ सेकेंडरी वॉल नहीं बना, यहाँ पर सेकेंडरी वॉल नहीं बनेगा, यहाँ पर सेकेंडरी वॉल नहीं बना, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। आप देखो मैंने बीच बीच में से गायब कर दिया है, है ना। तो आपको लग रहा है बस यहाँ डिपोजिशन हुई, यहाँ पर हुई, यहाँ पर हुई, यहाँ पर हुई, तो आपको गैप्स दिखाई दे रहे हैं। तो ये गैप्स क्या कहलाते हैं बच्चों? ये जो गैप्स बने हैं डिपोजिशन के बीच में, जो गड्ढा बना है, ये गड्ढा क्या है? पिट्स। ये हमने डिस्कस कर रखा है। तो आप देख सकते हो पिट्स वो एरिया है जहाँ सेकेंडरी वॉल नहीं होती है। तो इनके जो सेल्स होते हैं ना, इनमें काफ़ी जगह पर आपको ऐसा दिखाई देगा कि सेकेंडरी वॉल तोड़ तोड़ करके हैं, कंटिन्यूअस नहीं है। क्यों? क्योंकि बनती ही नहीं है और उसी एरिया को हम पिट्स बोलते हैं। ठीक है बच्चों, अब हम एनसीईआरटी में जाएं तो एनसीईआरटी में और क्या लिखा हुआ है? एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि कुछ बेसिस हैं जिनके बेसिस पर, जिनके आधार पर Sclerenchyma दो तरीके के होते हैं। वो कौन कौन से बेसिस है? जैसे सॉफ्ट होता है ना, सॉफ्ट, तो सॉफ्ट को ऐसा याद रखना, सॉफ्ट और डी, टी को यहाँ डी से डिप्लेस कर देना, तो याद रहेगा तुम्हें basis. S for structure, O for origin, F for function and D for development. इन चार बेसिस पर जो Sclerenchyma होते हैं, Sclerenchyma are of two types, are of two types. Number one, we gonna talk about fibers and number two, we gonna talk about sclereids. ठीक है, तो दोनों की बात करेंगे, पिक्चर के साथ दिया हुआ है, आपको बेसिस याद रखना है किस बेसिस पर इनको बनाया गया है। तो आज और फाइबर्स की बात करते हैं। ठीक है, तो फाइबर्स आपको देख करके लग रहा है कैसे हैं, सिलेंड्रिकल हैं। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट जो हमें याद रखना है फाइबर्स को देख करके, दैट इज सिलेंड्रिकल. उसके बाद ये देखो इनकी एंड्स कैसी हैं, पॉइंटेड। तो जब एंड्स पॉइंटेड होते हैं ना बच्चों, तो हम ऐसे एंड्स को क्या बोलते हैं, हम ऐसे एंड्स को टेपरिंग एंड्स बोलते हैं। ठीक है, और अभी मैंने यहाँ पर पिट बनाया नहीं है, ये सारा का सारा क्या है, ये आपका सेकेंडरी वॉल है, क्योंकि बच्चों प्राइमरी तो होगा ही, ये क्या है, सेकेंडरी वॉल। इस सेकेंडरी वॉल पे किसकी डिपोजिशन है, इस सेकेंडरी वॉल पे लिग्निन की डिपोजिशन है। बट ये लिग्निन हर जगह डेवलप नहीं होता है ना, हर जगह डेवलप नहीं होता, जैसे यहाँ नहीं हुआ, यहाँ नहीं हुआ, जैसे मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था, ये बीच बीच में से गायब होता है। क्या होता है, बीच बीच में से गायब होता है। तो जो गड्ढा बनता है हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं, ओहो उसको हम बोलते हैं पिट्स। तो ये क्या है? पिटेड भी हैं। पिटेड का मतलब पिट्स आर प्रेजेंट, ठीक है। इनका काम क्या होता है बच्चों? इनका काम होता है मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करना। और ये जो बीच में खाली स्पेस है, इस खाली स्पेस को क्या बोलते हैं? इस खाली स्पेस को ल्यूमेन बोलते हैं। बट अगर हम फाइबर्स के ल्यूमेन की बात करें ना, तो हम बोलते हैं ल्यूमेन्स आर ऑब्लिटरेटेड। ऑब्लिटरेटेड का मतलब क्या होता है? रिड्यूस्ड, या क्या मतलब होता है? स्मॉल, छोटा। जब बीच का स्पेस छोटा हो, रिड्यूस्ड हो, तो उसको बोलते हैं ऑब्लिटरेटेड। तुम सोच रहे हो कि मैम इतना बड़ा तो स्पेस दिखाई दे रहा है, why are you showing it is obliterated? क्योंकि होता ये है कि बच्चों ये जो लिग्निन है ये सिर्फ सेकेंडरी वॉल पे डिपॉजिट नहीं हुआ है, ये सिर्फ जैसे ये ये सेकेंडरी वॉल है ना, इस सारे के सारे सेकेंडरी वॉल पे किसकी डिपॉजिशन है? ये लिग्निन की डिपॉजिशन है। छोड़ छोड़ करके, कंटिन्यूअस डिपॉजिशन नहीं है, पिट्स में नहीं दिखाई देगा। और ये लिग्निन सिर्फ यहाँ नहीं डिपॉजिट हुआ है, ये लिग्निन ल्यूमेंस में भी डिपॉजिट हुआ है, जिसकी वजह से ये स्पेस कम हो गया है, रिड्यूस्ड हो गया है। ऐसे स्पेस को ऑब्लिटरेटेड ल्यूमेन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? ऑब्लिटरेटेड ल्यूमेन, ठीक है। तो फाइबर्स का भी देखा है, कहते हैं यार भगवान के दर पे जाओ सब कुछ मिलेगा, बोलते हैं ना। तो वो जो क्योंकि नारियल लेके जाते हैं ना, तो आपको उसमें जो फाइबर्स दिखाई देते हैं ना, वो किसके बने हैं? They are sclerenchymatous fibres only. तो याद रखने के लिए बता रही हूँ, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों स्क्लेरिड्स पर। तो वो फाइबर्स जो नारियल के होते हैं ना, दे आर दिस ओनली, ठीक है। स्क्लेरिड्स क्या होते हैं बच्चों? यहाँ पर तुम्हें शेप दिखाई दे रहा है, वैसे तो सिलेंड्रिकल भी हो सकते हैं, बट एनसीईआरटी में इसका ये वाला शेप लिखा हुआ है, दैट इज पॉलीगोनल, ठीक है। ये भी क्या होते हैं? पिटेड होते हैं, ठीक है। इनमें भी क्या होगा, इनका एंड्स वैसे जैसे इनका है वैसा नहीं होता, ठीक है। ये भी पिटेड होते हैं, इनके पास पिटेड का मतलब पिट्स प्रेजेंट होंगे, और इनका भी जो क्या होता है, ल्यूमेन ऑब्लिटरेटेड होता है। क्यों? लिग्निन की डिपोजिशन। तो लिग्निन की डिपोजिशन, पहली बात तो लिग्निन की डिपोजिशन सिर्फ यहाँ नहीं होगी ना, लिग्निन अंदर भी घुस जाता है, ठीक है, इनके ल्यूमेन में भी घुस जाएगा। ये क्या है? लिग्निन। ये क्या है? लिग्निन, ठीक है। ऐसे तुम्हें समझ में नहीं आ रहा होगा, रुको, ठीक है। पहले तो पिट्स बनाओ, पिट्स मतलब कहीं कहीं पे गायब करो, यहाँ गायब कर दो, यहाँ गायब कर दो, कहीं भी गायब कर सकते हो बच्चों, ठीक है। गायब कर दिया हमने। अब लिग्निन की डिपॉजिशन कराओ, कम नहीं थोड़ी मोटी, ठीक है, ये देखो, ठीक है। उसके बाद ये सारा क्या है? लिग्निन डिपॉजिशन। ये सारा क्या है? लिग्निन डिपॉजिशन। ये सारा क्या है बच्चों? लिग्निन की डिपॉजिशन, ठीक है। इधर भी आ जाएगा लिग्निन। तो आप देखो लिग्निन की डिपॉजिशन की वजह से सेल वॉल जो है कितना थिक हो गया है और अंदर का जो स्पेस है वो कितना रिड्यूस्ड हो गया है। इसी को हम क्या बोलते हैं मेरे बच्चों? इसी को हम बोलते हैं द ल्यूमन इज ऑब्लिटरेटेड, जिसका सुंदर सा एक डायग्राम बना हुआ है, आप चाहो तो उसको बना भी सकते हो, ठीक है। पहले ना शुरू के जब पीएमटीज वगैरह होते थे ना तो टाइप्स भी पढ़ाने होते थे, बट अब यू आर लकी इनफ कि आपको टाइप्स नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। आपको सिर्फ स्क्लेरिट्स पढ़ना है, शेप में डिफरेंस है, ठीक है, मतलब वही है, काम वही है, ठीक है। अब यहाँ पर एनसीईआरटी में एक और बात लिखी हुई है, वो ये कि प्रेजेंट कहाँ कहाँ होते हैं। तो स्क्लेरिट्स कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट हो सकते हैं बच्चों? They are present in pulp of fruit. कुछ कुछ फल हम खाते हैं ना जिसका जो टेक्सचर होता है बहुत बहुत ग्रिटी होता है, बहुत दरारा होता है, मतलब खुरदुरा होता है जब हम उसको खाते हैं। जैसे चीकू, चीकू खाते हैं ना, ठीक है, जिसको सपोटा लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। और नाशपाती में भी ग्रिटीनेस आता है उसके पल्प में, अमरूद में, है ना, क्यों? क्योंकि वहां स्क्लेरिट्स प्रेजेंट है। तो they are present in pulp of fruits. किसके किसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी में बच्चों? पियर का है, है और गुआवा का है, और सपोटा, सपोटा इज चीकू, ठीक है, सपोटा इज चीकू। और किसका है? टी लीव्स में, टी की जो लीव्स होती हैं उसमें भी मिलता है स्क्लेरिट की present. Fruit wall of nuts, बादाम वगैरह जो उसके वॉल होती है ना, फ्रूट वॉल, हम तो सिर्फ बादाम खाने में इंटरेस्टेड होते हैं ना, <laughs> उसके फ्रूट वॉल में भी स्क्लेरिट्स की प्रेजेंट होती है बच्चों, फ्रूट वॉल ऑफ नट्स। और कहाँ पर मिलते हैं? Seed coat of legumes, seed coat of legumes, seed coat of legumes. तो ये चार आपने एग्जाम्पल्स याद रखना है where you can see the presence of sclereids. Fibre का वो नारियल भगवान से रिलेट करना है, ठीक है। Yes, so we have completed this simple permanent tissue बच्चों। अब हम नेक्स्ट टर्न पर पढ़ेंगे कि what is complex permanent tissue, but let us do some questions first. पहला है कि what is the function of lateral meristem. तो लेटरल मेरिस्टेम का काम क्या होता है? लेटरल ब्रांचेस बनाना। चलो देखते हैं। लेटरल ब्रांचेस बनाना इसका तो काम नहीं है, तो लेफ्ट पोर्शन एपिकल मेरिस्टेम का बनाता है, दिखाया था अभी। इसका काम होता है गर्थ इंक्रीज करना, देखो सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है, ठीक है। लेंथ नहीं बढ़ाता है, लेंथ नहीं बढ़ाता है क्योंकि ये सेकेंडरी मेरिस्टेम है। प्राइमरी मेरिस्टेम का काम होता है लेंथ बढ़ाना, इसका काम होता है मोटापा इंक्रीज कराना। नेक्स्ट है the parenchymatous cells are dead, no they are living. They are thick walled, no they are thin walled, ठीक है, they are thick walled and dead, दोनों गलत है, तो option number C.
The collenchyma differs from parenchyma in, ठीक है, तो Collenchyma के रिस्पेक्ट में देखना है, possessing thick cell wall, yes thick होता है, लैकिंग प्रोटोप्लाज्म नहीं, लिविंग है ना तो लैक थोड़ी करेगा protoplasm, containing chloroplast usually, not usually, rarely, क्योंकि देखो मैंने लिखा हुआ है वहां पर, ठीक है। बीइंग मेरिस्टेमेटिक, तो ये तो मेरिस्टेमेटिक है ही नहीं ना, they are the permanent tissue. Next, which of the following are absent in collenchyma? Chloroplast, vacuoles, intercellular spaces. तो आपको पता है क्लोरोप्लास्ट हो सकता है अगर फूड की सिंथेसिस करनी हो, वैक्यूल्स Permanent Tissue है तो होगा ही, इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होता है क्योंकि थिकनिंग होती है कॉर्नर की, पेक्टिन डिपोजिशन होता है, तो क्या नहीं होता, इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होते हैं। Next, the elongated thick walled and tapering cells. Elongated thick walled और टेपरिंग तो हमने Sclerenchyma में ही पढ़ा है बच्चों, ये तो हमने Sclerenchyma में पढ़ा है। Collenchyma में भी थिकनिंग होती है बट इसमें कॉर्नर थिकनिंग होती है, कॉर्नर थिकनिंग होती है सेल की, ठीक है। ये सारा का सारा पॉइंट हमने लिखा हुआ है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो सिलेंड्रिकल है, लंबे लंबे हैं, तो एक और पॉइंट ऐड कर सकते हो, दे आर इलोंगेटेड, ठीक है। क्वेश्चन से उठा करके डाल दिया हमने यहाँ पर। नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं। Sclereids are commonly found in young stems and petioles, नहीं तो क्लोरेनकाइमा, Collenchyma का फंक्शन है। फ्रूट वॉल ऑफ नट्स ये लिखा हुआ है, रूट्स में नहीं, फ्लैशी स्टेम्स में नहीं, ठीक है। ज्यादातर रूट्स में और स्टेम्स में आपको Permanent Tissue दिखाई देंगे। इनकी पोजीशंस कहाँ कहाँ होती हैं हमने ऑलरेडी लिख लिया है। नेक्स्ट क्या है, the axillary bud is constituted by the cells left behind. कौन बनाता है left behind? Shoot apical meristem का, एनसीईआरटी की लाइन है, पढ़ा हुआ है हमने। The woody axis of flowering plant, woody मतलब मोटापा, और मोटापा कौन बनाएगा बच्चों? मोटापा बनाएगा लेटरल, ठीक है। ये प्राइमरी है, ये नहीं, ये भी नहीं। सेकेंडरी मेरिस्टेम्स और इंटरकैलरी मेरिस्टेम्स, ठीक है, सेकेंडरी मेरिस्टेम्स और इंटरकैलरी। तो यार सेकेंडरी और इंटरकैलरी तो दोनों सेम हो गया, तो आप यहाँ पर चेंज करोगे, अच्छा नहीं इंटरकैलरी तो अलग है, यस यस यस। देखो अगर मैम भी जल्दबाजी करते, जल्दबाजी नहीं, मैम भी वही सोचती हैं जो कभी कभी ऐसा होता है ना कि यार आपको वही चीज़ दिखाई दी जो अपने दिमाग में आप सोच रहे हो, तो मुझे बार बार ये इंटरफैसिकुलर दिखाई दे रहा था, तो I was like कि इंटरफैसिकुलर सेकेंडरी सेम है, तो दोनों ऑप्शन कैसे हो सकता है, है ना। तो कभी कभी ऐसा हो जाता है बच्चों, आपके साथ भी होगा, थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। तो इंटरकैलरी भी प्राइमरी होता है, तो मोटापा तो सेकेंडरी इंक्रीज कराएगा ना। All the following are lateral except, all the following are lateral except, ये क्वेश्चन अभी नहीं कर रहे हैं क्योंकि अभी आप इसमें थोड़ा सा फंस सकते हो, नहीं नहीं फंसोगे, नहीं फंसोगे, यस यस नहीं फंसोगे। तो ये हमारा प्राइमरी है, इन सबका एग्जाम्पल हमने लेटरल में और सेकेंडरी में लिखा हुआ है। तो एक्सेप्शन पूछा है तो कौन हो जाएगा, intercalary.
इंटर और इंटरफैसिकुलर कभी कभार हमें सेम दिखाई देता है तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। यस, सो यस बच्चों, this was all for today's lecture. मिलते हैं नेक्स्ट lecture में, तो इस चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। एनसीईआरटी रिवाइज करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट lecture में बच्चों, तब तक के लिए bye bye and take care.